हेलो दोस्तों, क्या आवाज़ क्लियर आ रही है? सॉरी बेटा थोड़ा लेट हो गया, थोड़ा यहाँ पे सॉफ्टवेयर में दिक्कत आ रही थी तो कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, पर मेरी आवाज़ सबको क्लियर आ रही है? चलो बताइए। हेलो दोस्तों, जल्दी जल्दी बताइए कि आवाज़ क्लियर है? अरे यस और नो? चलिए, good evening, good evening, good evening to all of you, good evening to all of you. ये हुई ना बात। ओके, इसको कहते हैं positive energy. Good evening, good evening, good evening बेटा। चलो सारे लोग कनेक्ट हो गए। चलिए, तो आज हमारा एग्जाम ओरिएंटेड बैच का पहला सेशन है, सही है ना? <laughs> एग्जाम ओरिएंटेड बैच का हमारा पहला सेशन है यहाँ पे। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। आपके क्या क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस मैं लूँगा, जरूर लूँगा। अ, सबसे पहले तो मैं एक बार आपको और भी बता दूँ, ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच का हम क्या लेने वाले हैं और क्या करने वाले हैं, ठीक है। ओके, यस, आज का सेशन ऐप पे लाइव नहीं होगा, आज का सेशन यूट्यूब पे ही रहेगा। आज का सेशन हमारा यूट्यूब पे ही रहेगा, ये ऐप पे लाइव नहीं रहेगा। और फिर आ, पहले दो डेमो, दो तीन डेमोज यूट्यूब पे रहेंगे, कल से ऐप पे भी चालू हो जाएगा। तो यस, यहाँ पे yes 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 yes, let's connect, let's connect. तो चलिए, मैं आपको सबसे पहले एग्जाम ओरिएंटेड बैच जो हमारा है for CA CMA inter, those who are going to appear in May 24 and June 24 examination, कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको पहले बताना चाहूँगा। ओके, और फिर हमारा सेशन स्टार्ट होगा। तो आज का हमारा पहला सेशन है जिसमें एक थोड़ा मैं इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूँ और आप जो भी क्वेश्चंस, यस यस यस, एक एक मिनट, इधर से done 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 done, just minute बेटा। थोड़ा आपके क्वेश्चन डाउट्स देखने के लिए मैंने यहाँ पे बुलाया है, आपके डाउट्स देखने के लिए दो मिनट रुक जाना, मैं भी कनेक्ट हो जाता हूँ।
हाँ है आपके। चलिए दोस्तों, हाँ एक मिनट, आपके ज-, जो भी क्वेश्चंस डाउट्स हो गए सब बाद में। सबसे पहले तो हम बैच में स्टार्ट करते हैं एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ। आप सभी रेडी हो? यस और नो? तो एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करना है। तो इस बार टैक्सेशन में अस्सी पार, हमें उसके नीचे बिल्कुल भी सोचना नहीं है। देखिए दोस्तों, जो है हमारा बैच, अ, आज फिफ्थ फेब से स्टार्ट होने वाला था, कमेंसमेंट डेट फिफ्थ, अ, फेब का है। और दोस्तों हमें एग्जाम ओरिएंटेड बैच में जो टारगेट रखना है, अब जीएसटी आप सभी को पता है 50 मार्क्स का हो चुका है, 10 मार्क उन्होंने बढ़ा दिए, तो अब जीएसटी आपको 40 प्लस का टारगेट रखना है आउट ऑफ 50। Are you ready? Okay, ready हो गए तो आर टाइप कीजिएगा। तो हमारी कंप्लीट स्ट्रेटजी ये बैच की 40 प्लस कैसे लेना है उसके हिसाब से होगी। देखो आपको मेरे साथ साथ, यानी जो मैं बैच लूँगा उसके साथ साथ थोड़ा बहुत घर पे पढ़ना है जैसा मैं कहूँगा, अगर वो स्ट्रेटजी के साथ आप चलोगे तो नाउ जीएसटी में तो मैं आपको 40 प्लस दिलाने में कोई कसर नहीं छोड़ूँगा। अब आपकी भी मेहनत है उसमें, लेकिन मैं मेरे तरफ से 40 प्लस लेने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ूँगा। हाँ, नेक्स्ट अगर हम बात करें बुक मटेरियल की, तो आपको बुक मटेरियल में आपको आया होगा जीएसटी कॉम्पैक्ट। ओके, एक जीएसटी कॉम्पैक्ट जो हमने डिस्पैच कर दिया था। ओके, जीएसटी कॉम्पैक्ट। दूसरा आपको जीएसटी क्वेश्चनियर आया होगा, यहाँ पे जीएसटी क्वेश्चनियर आपको मिला होगा। और यहाँ जहाँ तक देखा जाए तो, और तीसरा आपको चार्ट बुक मिली होगी, अ, एक चार्ट बुक मिली होगी, प्लस आपको यहाँ पे फोर्थ नंबर पे हाँ आपको चार्ट बुक मिला होगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे जीएसटी कॉम्पैक्ट, जीएसटी क्वेश्चनियर और चार्ट बुक। ओके हो गया, जस्ट ए मिनट, जस्ट ओके। तो ये जीएसटी कॉम्पैक्ट, जीएसटी क्वेश्चनियर और चार्ट बुक आपको मिला होगा। हम ये तीनों भी रेफर करेंगे इस ओके। पूरी स्ट्रेटजी हमारी क्या होगी, ये तीनों बुक रेफर करने के बाद पूरी स्ट्रेटजी होगी कि ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच का मेन ऑब्जेक्ट है writing practice along with the understanding of concept. Concept को तो समझेंगे, ओके, जो मेरे चार्ट है उस चार्ट के बेस पे कॉन्सेप्ट को समझा जाएगा साथ साथ में। ओके दोस्तों, हमारी writing practice, writing writing writing, और इस एग्जाम में our fighting with writing. Okay, हमारी फाइटिंग होगी विद राइटिंग प्रैक्टिस। तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस पे हम राइटिंग प्रैक्टिस भी करेंगे जो क्वेश्चनर के क्वेश्चंस हो गए, और चार्ट बुक से हमारा एंडिंग में रिवीजन भी होगा। तो इस तरह से हमारा पूरा यहाँ पे प्रिपरेशन किया जाएगा ईओ बैच में। नाउ आपके अटेम्प्ट के लिए मई 24, अ, अ, या जून 24 एग्जाम के लिए इंस्टीट्यूट ने जैसे 10 मार्क का वेटेज जीएसटी का बढ़ा दिया इन टैक्सेशन पेपर, और ये टैक्सेशन पेपर जो ग्रुप 1 का पेपर है इसमें 10 मार्क के लिए उन्होंने 3 चैप्टर्स भी बढ़ाए हैं। कौन से 3 चैप्टर्स बढ़ाए हैं? तो place of supply, TDS, TCS and accounts and records. तो वो तीनों चैप्टर्स हमें यहाँ पे देखना है। साथ साथ में applicable amendments as per statutory updates of our institute, ये सारी अमेंडमेंट्स जो है आपकी कवर कर ली जाएगी। ओके, तो यहाँ पे आपको अमेंडमेंट्स अलग से देखने की जरूरत नहीं, इसी बैच में आपका सारा नए टॉपिक्स और अमेंडमेंट्स भी कवर कर लिए जाएंगे। नाउ तो, अ, यहाँ पे नेक्स्ट अगर हम बात करें तो, अ, यस, कुछ सुपर 50 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम करेंगे। देखो जैसे हम क्वेश्चनर की प्रैक्टिस करेंगे, अब जब क्वेश्चनर की हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे बेटा, तो ये क्वेश्चनर की प्रैक्टिस के बाद ओके सारे क्वेश्चन को कंसोलिडेट करके मास्टर क्वेश्चंस बनाए जाएंगे और वो मास्टर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। पर वो, वो जो मैं लूँगा ये हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं होगा, वो मैं एज अ रिवीजन आपको दूंगा। जो, जो मैं एक, अ, अ, नॉर्मल रिवीजन लेता हूँ, आर आर रिवीजन, ओके, जो, अ, चार्ट बुक रिवीजन होती है, ये पहले बता दूं एग्जाम ओरिएंटेड बैच रिवीजन नहीं है, ये रेगुलर ओके डिस्कशन है, रेगुलर बैच है जो एग्जाम के हिसाब से मैंने बनाई हुई है, जिसमें आपको जीएसटी में ओके मेरे साथ कनेक्ट होना है। और आप सबको ये बोल दूं कि ये जो बैच में है ये रिवीजन से बहुत ज़्यादा है, रेगुलर से थोड़ा कम है, ओके, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड बैच का मेन टारगेट ऑब्जेक्ट है कि हमें 40 प्लस लेना है, जिसमें मास्टर क्वेश्चंस 50 क्वेश्चंस जो मैंने स्पेशली आपके बैच के लिए बनाया है, उस पर सिलेबस होने के बाद मैं आपका रिवीजन भी करवाऊंगा। और एग्जामिनेशन डेट्स आ चुकी है, ये आप सभी को पता है, लेकिन हमारे इंस्टीट्यूट ने वो प्रोटोकॉल दिया है कि एग्जामिनेशन डेट जो दी है ये प्रोटोकॉल के हिसाब से दी है, इलेक्शन के हिसाब से डेट चेंज हो सकती है और जिसके पूरे पूरे चांसेस है। ओके, तो ये जो है बेटा यहाँ पे, ओके, तो ये जो है एग्जाम ओरिएंटेड बैच का हमारा ऑब्जेक्ट है। नाउ अब आप पहला क्वेश्चन, सर बुक मटेरियल अभी तक नहीं आया, डिस्पैच हो चुका है, आने वाले एक दो दिन में आपको बुक मटेरियल मिल जाएगा। तब तक, तब तक जो है आपको मेरा पूरा हेल्प रहेगा। आपके we smart के लॉगिन में मैंने पीडीएफ कॉपी दी है, पहले कुछ चैप्टर्स की दी है, साथ साथ में मैंने क्वेश्चनर की भी पीडीएफ उसमें दी है। तो पहले कुछ चैप्टर्स और क्वेश्चनर्स के पीडीएफ का उतना प्रिंट आउट निकालना प्लीज बेटा, एक दो दिन कोऑपरेट करना, ओके, क्योंकि क-, कुछ एरिया में बुक पहुंचने के लिए 4 दिन लगते हैं, कुछ एरिया में 5 दिन लगते हैं, कुछ एरिया में 7 दिन लगते हैं। तब तक पूरा सपोर्ट आपके लॉगिन में दिया जाएगा। सर ये लॉगिन क्या होता है, आप तो सर ही समझ लो। ये जो लॉगिन होता है, आपने exam oriented batch V smart academy dot com से परचेस किया होगा या कोई अदर, ओके, अदर वेबसाइट से आपने परचेस किया होगा, हमारे एसोसिएटेड चैनल पार्टनर से आपने परचेस किया होगा, तो यहाँ पे आपका एक लॉगिन V smart academy dot com पे बनता है। अगर आपने V smart academy dot com के वेबसाइट से परचेस किया होगा तो आपका ऑलरेडी लॉगिन होगा।
अगर आपने जो है अदर एसोसिएटेड चैनल पार्टनर से खरीदा होगा तो आपको www.vsmartacademy.com पे आना है और ये हमारे वेबसाइट पे आके आपको अपना लॉगिन क्रिएट करना है। अब आप कहोगे सर लॉगिन कैसे क्रिएट किया जाए, तो लॉगिन आपका जो है आपको वेबसाइट से आते ऊपर टैब मिल जाएगा लॉगिन, लॉगिन में जाना है और लॉगिन में आपको वो ईमेल आईडी डालना है जो ईमेल आईडी पे आपने परचेस किया था और रीसेट पासवर्ड करना है। जैसे ही आप वो ईमेल आईडी डालते रीसेट पासवर्ड करते हो, आपके हमारे वेबसाइट पे लॉगिन बन जाएगा। और ये जो आपका लॉगिन हमारे वेबसाइट पे बन जाएगा, इसमें लॉगिन में जाते ही आपका email ID, user ID, password डालना है और आपको वहां सारी एक्टिवेशन की, मतलब हमारे ऐप की एक्टिवेशन की आपको मिल जाएगी। वो एक्टिवेशन कीज वहां पे लॉगिन में दी रहेगी, आपको पूरा सपोर्ट, आप ध्यान से उसको पढ़ेगा तो एक्टिवेशन की आपको मेल पे नहीं, वहीं आप जनरेट कर सकते हो। आप ओके, जो सॉफ्टवेयर में आपको देखना है वो सॉफ्टवेयर वहां से डाउनलोड करके वहां पे अपना कोर्स एक्टिवेट कर सकते हो। उसके बाद में वहां पे रहेगा मटेरियल कंटेंट, तो मटेरियल कंटेंट में जाके आपको इसका पीडीएफ फाइल मिल जाएगा मटेरियल कंटेंट में। नेक्स्ट अगर आप जाओगे बेटा तो वहां पे स्टडी ग्रुप होगा, उसमें Telegram ग्रुप लिंक दी होगी, वो Telegram ग्रुप लिंक आपको मस्ट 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 ज्वाइन करना है। ओके, तो वो Telegram ग्रुप लिंक से ही आपका और मेरा कम्युनिकेशन होगा, तो आपको वो ज्वाइन कर लेना है। आप सभी ने क्या वो Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लिया है? ओके, आपने Telegram ग्रुप ओके सबने ज्वाइन कर लिया है, यस और नो बताइए। <clears throat> वेरी गुड। अगर किसी स्टूडेंट ने नहीं किया होगा, ऐप में नहीं होगा बेटा, आपको वी स्मार्ट के लॉगिन में जाना पड़ेगा, ऐप में नहीं मिलेगा आपको। www.vsmartacademy.com में जाके आपको लॉगिन में जाके आपको मटेरियल कंटेंट मिल जाएगा। तो आप सही जो है ओके, आप जो है आपको Telegram लिंक जो है कनेक्ट कर लेना है, जो जो स्टूडेंट ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। चलिए वेरी गुड, बहुत सारे स्टूडेंट ने अभी तक ज्वाइन कर लिया Telegram लिंक को भी। चलो अब आगे मैं आप सभी को ये बता दूं कि आपका मेरा कम्युनिकेशन सारी अनाउंसमेंट Telegram ग्रुप में होगी और मैं ओके नोट्स जो है वो ग्रुप में भी शेयर कर दूंगा। चलिए नोट्स किसको किसको मिल चुकी है बताओ, नोट्स किसको किसको मिल चुकी है? बहुत ही बहुत ही अच्छी नोट्स मैंने इस बार बनाई है, जीएसटी कॉम्पैक्ट करके ये नोट्स आपको मिलेगा। जीएसटी कॉम्पैक्ट करके ये 300 पेजेस का नोट्स है और यस बहुत अच्छा पॉइंट वाइज मैनर में और ऑर्गेनाइज मैनर में मैंने ये बनाया हुआ है।
ओके, और उसके साथ साथ आपको ये क्वेश्चनर जो है, ये क्वेश्चनर मिलेगा। ओके, मोर देन 300 क्वेश्चंस मैंने इसमें लिए। ओके, और ये क्वेश्चनर्स पे भी हम डिस्कस करेंगे। ये बैच का ऑब्जेक्ट बस यही है कि ये क्वेश्चनर हमें अच्छे से डिस्कस कर लेना है कॉन्सेप्ट को समझ के। ओके, वेरी गुड, बहुत से स्टूडेंट्स को मिल गई है और बहुत से स्टूडेंट्स को मिल जाएगी। डोंट वरी बेटा, मैं बैठा हूँ। ओके, मैं हूँ तो नो फिकर, फिर किस बात की ओके यहाँ पे फिक्र रहेगी कोई, don't worry, I am here. <laughs> ठीक है, तो अब ऐसे केस में <clears throat> और चलो आपको नोट्स नहीं मिली होगी पीडीएफ फॉर्म में तो मैं अभी ग्रुप में भी शेयर कर दूंगा, पर हाँ आपके लॉगिन में दिया हुआ है। और ये बताओ किसने नोट्स देखी, चलो फटाफट बताओ किसने नोट्स देखी है। ओके, अगर आपने देखा होगा तो नोट्स का फॉर्मेट और अगर जिसको भी नोट्स मिल चुकी है तो नोट्स देख के क्या लगा आपको, point wise manner, organise manner में किसको अच्छी लगी? अच्छी लगेगी तो फटाफट थंब दीजिएगा, अच्छी लगी तो थंब बताइएगा। ठीक है, ठीक है। ऑफिस पिकअप में नोट्स आपको कल तक अवेलेबल हो जाएगी। ऑफिस पिकअप में प्रेस्टीज पॉइंट से पिकअप होगा तो आपको अवेलेबल हो जाएगी। सेंटर में एक दो दिन में अवेलेबल हो जाएगी, सेंटर पे आपको एक दो दिन में अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है, वेरी गुड, यूनिक नोट्स है सर, कल इवनिंग तक ऑफिस में अवेलेबल हो जाएगी आपको नोट्स। बढ़िया, लुकिंग जस्ट लाइक अ वाह। चलो ठीक है, अब भाई बेटा नोट से ज्यादा चेहरा क्या देखते हो, दिल में उतर कर देखो ना। ओके, तो भाई चेहरा तो अच्छा लग रहा है पर इसके दिल में बहुत कुछ छुपा हुआ है और वो हमें डिस्कस करना है। चलो अब मेन पॉइंट पे आ जाते हैं। सर बताओ एग्जाम ओरिएंटेड बैच में हमारे लाइव सेशंस कैसे हो गए, साथ साथ में ये भी बताइए सर कि हमारे जो सेशंस है यहाँ पे रिकॉर्डेड सेशंस कौन से हो गए। मैं आपको कह दूं कि हाँ, आ, यहाँ पे fifty to sixty percent sessions live रहेंगे और forty percent sessions exam oriented batch में आपको रिकॉर्डेड रहेंगे। और उसमें स्पेशली जो है आपका यहाँ पे जो तीन चैप्टर्स ऐड हुए हैं, कौन से तीन चैप्टर्स ऐड हुए हैं बोलिए फटाफट। Place of supply, TDS, TCS और ओके एक चैप्टर ऐड हुआ है और वो है अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड। ये तीन चैप्टर्स जो आपको ऐड हुए हैं, अभी जो रेगुलर बैच आज मॉर्निंग में ही मैंने खत्म किया, तो ये रेगुलर बैच के सेशंस आपको दिए जाएंगे, क्योंकि वो तो मुझे पूरा डेप्थ डेप्थ में पढ़ाना है, अच्छे से पढ़ाना है, तो वो तो आपको रेगुलर बैच के ही दिए जाएंगे, वो रिकॉर्डेड सेशंस रहेंगे। प्लस और कुछ मैं साइड बाय साइड रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो वो रिकॉर्डेड सेशंस दिए जाएंगे। नाउ हमारा बैच जो कंप्लीट हो जाएगा ट्वेंटी एथ ऑफ फेब को खत्म हो जाएगा। भाई अगर मेरी तबीयत वगैरह सब ठीक रही, वैसे तो ठीक रहेगी, हट्टा कट्टा हो, अगर सब चीज़ें अगर प्रॉपर चली तो वो सिचुएशन में ट्वेंटी एथ फेब को हमारा batch two eight twenty eight okay Feb को खत्म हो जाएगा। अगर लगा तो एक दो दिन आगे पीछे, but I will try my best कि 28 फेब को मैं खत्म कर दूंगा। उसके बाद में बेटा हमारे बैच के टाइमिंग्स क्या होंगे, जैसे आज, कल और परसों हमारा बैच इवनिंग में होगा जो यूट्यूब पे डेमो रहेंगे। उसके बाद में ओके हमारा बैच मॉर्निंग में शिफ्ट हो जाएगा। आई रिपीट, उसके बाद में हमारा बैच मॉर्निंग में शिफ्ट हो जाएगा। जो ओके जो बैच ओके यहाँ पे 3 घंटे का रहेगा और मॉर्निंग यहाँ पे बैच 8:30 टू 11:30 चलेगा। आई रिपीट 8:30 टू 11:30 चलेगा। ओके, तो टाइमिंग स्लॉट नॉर्मली 8:30 टू 11 रहेगा। ओके, कभी अगर आ, आप Telegram ग्रुप से कनेक्टेड रहेगा, अगर अर्ली लेना रहा तो मैं पहले एडवांस में आपको बता दूंगा, पर मॉर्निंग 8:30 टू 11:30 बैच चलेगा। ठीक है, पहले 3 लेक्चर्स तो यूट्यूब पे रहेंगे, ये सेव रहेंगे यूट्यूब पे, ये डेमो लेक्चर्स है, और उसके बाद के लेक्चर्स लाइव स्ट्रीमिंग में ऐप पे चलेंगे। जो सेशंस मेरे लाइव रहेंगे और जो सेशंस मेरे यहाँ पे जहाँ तक है रिकॉर्डेड सेशंस रहेंगे तो वो ऐप में आपके रिकॉर्डेड सेशंस मिल जाएंगे। ठीक है, ओके, यूट्यूब पे फ्री नहीं रहेगा बेटा भाई, ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच है। आपको फ्री वाला करना है तो मेरा रैपिड रिवीजन जो है, चार्ट रिवीजन, रॉकेट रिवीजन आता है, वो फ्री रहेगा। वो बाद में स्टार्ट होगा पच्चीस मई के, सॉरी पच्चीस फेब के बाद, तो वो तब आपको देखना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, <clears throat> ऐप में लाइव ऑप्शन आ जाएगा बेटा, आपको जो भी टेक्निकल प्रॉब्लम है कल परसों तक सॉल्व हो जाएंगे, इसीलिए मैं यूट्यूब पे ले रहा हूँ आज, कल और परसों। कल का लेक्चर ऐप में भी रहेगा, लाइव भी रहेगा और रिकॉर्डेड भी रहेगा। परसों का भी लाइव भी रहेगा, रिकॉर्डेड भी रहेगा। कोई भी दिक्कत आपको आती है तो आप हमारी टीम से कनेक्ट होते, कनेक्ट हो सकते हो, टेक्निकल टीम से कनेक्ट हो सकते हो। और जिसको भी प्रॉब्लम आएगा तो कल मैं आपको जो है ओके यूट्यूब के लेक्चर में डिस्क्रिप्शन में एक गूगल ड्राइव लिंक यहाँ पे गूगल फॉर्म शेयर करूंगा। जिसको भी ऐप में दिक्कत गई कल का लेक्चर होने के बाद, जिसको भी ऐप में दिक्कत गई वो अपना फॉर्म फिलअप करे, मेरी टीम आपसे कोऑर्डिनेट करेगी। ठीक है, चलो रिकॉर्डेड सेशन लाइव स्ट्रीम ही करेंगे, रिकॉर्डेड सेशन लाइव स्ट्रीम ही करेंगे। तो चलिए आ जाइए बेटा। अब मैं 5 मिनट आपके कोई क्वेश्चंस हो गए तो वो ले लेता हूं और फिर हमारे डिस्कशन की शुरुआत करता हूं। ओके, बैकअप सब मिलेगा बेटा, जो लाइव सेशन रहेगा उसका पूरा कंप्लीटली बैकअप मिलेगा। नहीं नहीं भाई, एग्जाम ओरिएंटेड बैच फ्री नहीं है। यस बेटा, ये लाइव सेशन रहेंगे। जो सेशन मैं लाइव लेने, लेने वाला हूँ वो जिन्होंने जीडीपीडी भी लिया होगा तो उनको भी लाइव सेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। <clears throat> यस यस, ये ये बैच में हमारा पूरा फोकस क्वेश्चन पे रहेगा और क्वेश्चन ही सॉल्व करेंगे बेटा, और बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। और मैं आपको कहता हूँ अभी तक इलेक्शन की डेट आई नहीं है, अब पर इलेक्शन जाने वाला है, मैं आपको बोल देता हूँ मई में जाने वाला है और 10-15 दिन आपकी एग्जाम आगे बढ़ने वाली है, ये पूरे पूरे चांसेस है, तो बिंदास रहिएगा। ओके चलिए, अब आपके कोई क्वेश्चंस और डाउट हो गए तो मैं सेशन के एंड में लेता हूँ, पहले मैं सेशन स्टार्ट कर देता हूँ। ओके, और आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पे पहला चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, जैसा मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा उसी सीक्वेंस चैप्टर के सीक्वेंस में आपको पढ़ना है। हो सकता है कि मैं जो है आपका साथ साथ में जैसा पहले इनिशियल चैप्टर ले लूं और बाद में रजिस्ट्रेशन चैप्टर साथ में लूं, तो आपको मेरे साथ ही ओके उसी सीक्वेंस में घर पे रिवाइज करना है और पढ़ना है। आप सब सबको जीएसटी में आउट ऑफ 50 40 प्लस चाहिए ना? यस बोलिए, चाहिए ना सबको? ओके <clears throat> चलिए, और मैं आप सभी को बता दूं, अगर कोई स्टूडेंट एग्जाम ओरिएंटेड बैच ये पहली बार देख रहा होगा और अभी तक उसने डिसाइड नहीं किया होगा, तो मैं आपको ये बता देना चाहूँगा कि एग्जाम ओरिएंटेड बैच रियली आपको बहुत हेल्पफुल होगी, जिसमें आप सबसे ज़्यादा लैकिंग होते हैं राइटिंग प्रैक्टिस में, प्रेजेंट कैसे करना, इस पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। कंप्लीटली एग्जाम ओरिएंटेड रहेगी, सारी अमेंडमेंट्स और नए चैप्टर्स इसमें कवर कर लिए जाएंगे, ठीक है, इसमें कवर कर लिए जाएंगे। सो चलिए बेटा, अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, चलो मेरे साथ एक लिस्ट बनाओ फटाफट, मेरे साथ एक लिस्ट बनाओ कितने चैप्टर्स हमें पढ़ने हैं। आपको बुक मिल गई होगी तो भी मेरे साथ एक लिस्ट बनाओ। ओके चलो, अब मैं आपको बता दूं हमें चैप्टर वन, चैप्टर अब आ जाते हैं हमारे डिस्कशन पे और यहाँ पे हमारा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, हमारा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। ओके, आपके डाउट्स और क्वेश्चन संभाल के रखो, मैं बाद में लूंगा। आपके डाउट्स और क्वेश्चन संभाल के रखो, मैं बाद में लूंगा, ठीक है ना। अब अगर आते हो तो पहला चैप्टर हमारा होगा, यस, हमारे टॉपिक का नाम है जीएसटी, जीएसटी। और मैं आपको ये बता दूं, अगर आप CMA Inter कर रहे होगे तो आपको 10 मार्क का कस्टम्स है, वो 10 मार्क का कस्टम्स के रिकॉर्डेड लेक्चर और साथ साथ में आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो वो कैसे होगी? ओके, नोट्स आपको फिजिकली सेकंड कंसाइनमेंट आएगी और 10 मार्क के वीडियो लेक्चर्स भी मैं अपलोड कर दूंगा। अगर आप CMA Inter कर रहे हो तो 10 मार्क का कस्टम्स का भी पूरा सपोर्ट आपको दिया जाएगा। तो पहले स्टार्ट करते हैं जीएसटी। जीएसटी में ओके, यहाँ पे लेते हैं चैप्टर वन। आपके जो भी डाउट्स हो गए, क्वेश्चंस हो गए, मैं बाद में लेता हूँ, एंडिंग में लेता हूँ। ओके, पहले चैप्टर वन लिखते जाओ। हाँ, आपको साथ साथ में एक नोटबुक रखना है जिसमें हमें चार्ट्स ड्रॉ करने हैं। ओके, चार्ट्स ड्रॉ करने हैं बेटा। हाँ, चार्ट्स आपको ड्रॉ करने पड़ेंगे, किस तरह से ड्रॉ करने पड़ेंगे मैं बताऊंगा, लेकिन एक नोटबुक रखना जिसमें आपको मेरे साथ डेली बेसिस पे चार्ट्स ड्रॉ करने हैं, ठीक है।
ठीक है। अच्छा मुझे ये बताओ आगे बढ़ने के पहले, ओके, कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम, बस वही आंसर देना, जो फर्स्ट टाइम जीएसटी पढ़ रहे हैं, आज तक पढ़ा ही नहीं जीएसटी जिन्होंने, जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं वो वन टाइप करो सिर्फ, यानी आज तक कभी जीएसटी पढ़ा ही नहीं उन्होंने। हाँ, एक कॉपी आपको साथ में बनानी है। ओके, एक कॉपी आपको साथ में बनानी है जिसमें हमें चार्ट्स ड्रॉ करने हैं। चलो एक दो तीन, जिन्होंने आज तक बिल्कुल भी जीएसटी नहीं पढ़ा, किसी से भी नहीं पढ़ा, अच्छे खासे है तो हाँ, नहीं नहीं, डबल डबल टाइप मत करो बेटा, रिपीट मत करो, रिपीट मत करो यहाँ पे। चलो, तो आपने जीएसटी अभी तक पढ़ा ही नहीं, अच्छा ऐसा है। अब देखो, ओके, ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच में जिन्होंने जीएसटी पढ़ा है, ओके, पर आ, अच्छा वो सब्जेक्ट से कनेक्ट नहीं हो पाए और फिर से अच्छे से कनेक्ट होना चाहते हैं, तो मैं अभी जो बैच में लूँगा वो उनके लिए तो इनफ रहेगा, ओके, और अच्छा खासा मेरे साथ पढ़ाई हो जाएगा। पर जिन्होंने भी जीएसटी अभी तक नहीं पढ़ा है उनको भी अच्छे से समझ जाएगा, उनको भी अच्छे से समझ जाएगा, ओके, बट उनको मेरे क्लास के बाद एक घंटा घर पे पढ़ना है, मेरे क्लास के बाद एक घंटा पूरा फोकस करके घर पे पढ़ना है। तो जो मैंने आज पढ़ा है आज के आज उनको कंप्लीट करना है, तो उनको डेफिनेटली ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच में अच्छे समझ में आ जाएगा। क्योंकि बेटा देखो, रेगुलर बैच मेरा वन थर्टी, वन फोर्टी आवर्स का चलता है, ओके, और ये बैच हमारा अराउंड एटी आवर्स के आसपास चलेगा, तो ऑब्वियसली इसमें स्पीड थोड़ी ज़्यादा रहेगी, ओके, और मैं हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवरेज करूंगा, ओके, कुछ छोड़ूंगा नहीं, लेकिन थोड़ा स्पीड ज़्यादा रहेगा। और दूसरी बात आपको कहूँ तो यहाँ पे मोर ओके कॉन्सेप्ट के साथ साथ हम राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, तो आपको जो भी हमने सॉल्व किया है वो आपको घर पे एक बार पढ़ना पड़ेगा। डन? तो आर यू रेडी? जो भी स्टूडेंट्स पहली बार पढ़ रहे हैं, क्या मेरे साथ मेहनत करने के लिए रेडी है? यस और नो? तो बोलिए यस सर। ओके चलिए, तो अब आते हैं हमारे डिस्कशन पे। ओके, फटाफट चैप्टर जो है, कौन कौन से चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, चैप्टर के नाम लिख लेते हैं, और ये पूरे सेशंस में हमारी राइटिंग प्रैक्टिस सबसे ज्यादा होगी। पहला चैप्टर रहेगा, बैकअप वगैरह पूरा मिलेगा आपको, पूरा हंड्रेड परसेंट बैकअप मिलेगा। अगर आप लाइव सेशन में देख रहे हो, आप लाइव ही देखोगे और आपको पूरा बैकअप भी रहेगा। ओके, सेम डे का बैकअप दूसरे दिन मॉर्निंग में अपलोड हो जाएगा। दूसरे दिन ओके सॉरी मॉर्निंग में अगर लेक्चर हुआ तो इवनिंग में अपलोड हो जाएगा, और इवनिंग में अगर लेक्चर हुआ तो आपको सेकेंड डे मॉर्निंग में अपलोड हो जाएगा। हाँ, थोड़ा बहुत आपको मेरे कंफर्ट के हिसाब से शेड्यूल एडजस्ट करना पड़ेगा, पर मैं आपको एडवांस में Telegram ग्रुप में बता दूंगा। पहले तीन लेक्चर्स तो हमारे इवनिंग में ही रहेंगे और फिर मॉर्निंग में शिफ्ट होगा, ठीक है।
तो ये आज का सेशन दो घंटे ही चलेगा, आज का सेशन दो घंटे ही चलेगा, कल का सेशन दो घंटे चलेगा, तब तक आपके पास नोट्स आ जाएगी और फिर हमारे सेशन तीन घंटे के होंगे। चलो पहला लिखो चैप्टर इंट्रोडक्शन। पहला चैप्टर के लिस्ट बनाते हैं, क्या क्या पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू जीएसटी। चलो मेरे साथ फटाफट लिखते जाओ, अब लिखते जाओ, अब कुछ मत पूछो, आखिरी में मैं कवर कर लूंगा आपके क्वेश्चन। चैप्टर टू हमें पढ़ना है, एक स्ट्रेटजी बनाते हैं कि हमें चैप्टर कैसे पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू जीएसटी। चलो दूसरा चैप्टर हमें charge of tax, charge of tax, ठीक है। और कुछ मत पूछो, समझ लो सिर्फ मैं क्या बोल रहा हूँ। इंट्रोडक्शन टू जीएसटी, दूसरा चार्ज ऑफ टैक्स। बेटा पहले दो चैप्टर्स इनके ऊपर इंस्टीट्यूट ने ओके फाइव मार्क्स के क्वेश्चन रखे, अगर वो पूछेंगे तो वो भी कभी पूछ सकते हैं कभी नहीं पूछ सकते, पांच मार्क के लिए आउट ऑफ फिफ्टी, उसमें भी वो पूछेंगे नहीं पूछेंगे उनकी मर्जी। ओके पहले दो चैप्टर्स पे, उसके बाद में पूरा एग्जाम ओरिएंटेड, पूरे स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई होगी, पूरे स्ट्रेटजी के साथ। अब वो ओके रेगुलर बैच जैसा नहीं है, पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस कुछ स्ट्रेटजी के साथ होगा हमारा। हमें कितना पढ़ना है, कौन से चैप्टर कितना पढ़ना है, कौन से चैप्टर पे राइटिंग प्रैक्टिस ज्यादा करना है, सब मैं आपको बताऊंगा। रियली ये बैच आपके लिए बेस्ट बैच होगा। जीएसटी एग्जाम के हिसाब से तो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, फोर्टी प्लस का टारगेट करेंगे ही करेंगे, और जीएसटी आपके दिमाग में ऐसा डाल दूंगा ना बॉस, ओके कि आप बाद में भी जब आर्टिकलशिप में ज्वाइन करोगे तो आप रियली याद करोगे। तो चैप्टर टू जो है यहाँ पे जहां तक है हमारा चार्ज ऑफ टैक्स रहेगा। तीसरा, तीसरा चैप्टर थ्री, चैप्टर थ्री जो है वो है concept of supply, concept of concept of supply, ठीक है, कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई। और जो स्टूडेंट सीएस कर रहे हैं बिल्कुल वो भी यूज कर सकते हैं। अब कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई ये चैप्टर को एग्जाम के हिसाब से कैसे पढ़ना है। तीसरा हमारा सप्लाई क्या होता है, कॉन्सेप्ट क्या होता है सप्लाई, एग्जाम के हिसाब से इस चैप्टर को कैसे पढ़ना है। दोस्तों ये बेस चैप्टर है, यानी इससे ही सारी चीजों का जन्म होता है। ओके सप्लाई यानी क्या, फिर सप्लाई में सेक्शन सेवन क्या कहता है, ओके फिर सप्लाई कब बोला जाएगा, विदाउट कंसिडरेशन कब बोला जाएगा। तो जहां तक देखा जाए तो यहां से ही सारे चीजों का जन्म होता है। अब देखो ये जो है सारे चैप्टर्स इससे कनेक्टेड रह गए। अब तो सप्लाई ये चैप्टर हमें अच्छे से इसलिए पढ़ना है, उसके दो रीजंस हैं। पहला तो ये समझेगा तो आगे के सारे चैप्टर्स आपको समझ में आएंगे। दूसरी बात, ओके जब एट मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं स्टार्टिंग में, ओके हम क्वेश्चन पेपर मैं आपको बताऊंगा क्वेश्चंस के, अब पचा देखो पहले 40 मार्क्स का था, अब 50 मार्क्स का होगा, तो क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट कैसे होगा, ओके हम कल के पहले 10-15 मिनट के सेशन में हम देखेंगे कि स्ट्रक्चर किस तरह से क्वेश्चन पेपर का आएगा। आज मैं लेने वाला था लेकिन आ, यहाँ पे सेशन जो है हमारा कनेक्ट होने में लेट हो गया और वो फाइल मैं ले नहीं पाया, तो कल के सेशन में ले लेंगे, तो वो मैं आपको थोड़ा आपको बताऊंगा। तो कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई, इसके ऊपर ओके यहाँ पे फाइव मार्क्स के आसपास आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है और जो क्वेश्चंस होगा ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन के साथ पूछा जाएगा या फिर जहां तक देखा जाए इसके ऊपर ओके यहाँ पे स्पेसिफिक क्वेश्चन भी पूछा जाएगा। पर ये चैप्टर एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है ओके जिससे आपको अच्छे से पढ़ के जाना है ओके, क्योंकि यहां से और ये सभी चैप्टर सभी कॉन्सेप्ट का जन्म होता है। ये चैप्टर थ्री रहेगा। उसके बाद में हम आते हैं, मेरे साथ लिख रहे हो ना आप सभी, आप मेरे साथ लिख रहे हो ना, यस और नो? फिर चैप्टर फोर, फिर हम बात करेंगे चैप्टर फोर की। तो चैप्टर फोर की अगर हम बात करें तो वो आता है RCM, chapter four RCM and ECO, RCM and ECO. हाँ, ईसीओ ये कंसेप्ट अभी नया ऐड किया है, पहले नहीं था। जब 40 मार्क्स के लिए था तो ईसीओ नहीं था, अब उन्होंने ऐड कर दिया इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर। तो ये कॉन्सेप्ट हमें पढ़ना है। ये चैप्टर भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है ओके। इसके क्वेश्चन जो आते हैं कभी-कभी पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन टू टू थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। पर जनरली ओके जहां तक देखा जाए, अब देखो हर चैप्टर के इंडिविजुअल मार्क्स मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन जहां जहां मैं बता पाया वो आपको बताऊंगा। रिवर्स चार्ज में अगर आपने ऑलरेडी कभी जीएसटी पढ़ा हो तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आपको रिवर्स चार्ज में जाता है और इसमें एक नया कॉन्सेप्ट ऐड किया है ईसीओ, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर। तो ईसीओ कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे ओके जरूर लेंगे। <clears throat> उसके बाद में नेक्स्ट बेटा मैं आपको ये बता दूं, यहाँ चैप्टर फाइव अगर बात करें तो नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर फाइव ओके, कुछ स्टूडेंट बोले सर फ्री कर दो। बेटा फास्ट, ये फास्ट ट्रैक बैच थोड़ी है, ये रेगुलर एग्जाम ओरिएंटेड बैच है। आपको फास्ट ट्रैक जो मेरा रैपिड रिवीजन तो वो तो यूट्यूब पे ओके बाद में आएगा ही, वो जो रिवीजन बैच होता है वो तो बाद में आएगा। ये जो है ओके यहाँ पे ये रेगुलर एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, ठीक है। ये आप फास्ट ट्रैक मत समझना, गलती से भी फास्ट ट्रैक मत समझना। अब ये बैच का जादू ही अलग है, रियली जादू अलग है, बहुत अच्छे से हम करने आप कवर करने वाले हैं। ओके तो नाउ यहाँ पे उसके बाद में नेक्स्ट हम अगर चैप्टर फाइव की बात करें तो चैप्टर फाइव जो है कंपोजिशन स्कीम, चलो लिखो मेरे साथ कंपोजिशन स्कीम, कंपोजिशन स्कीम। अब अगर हम बात करें कंपोजिशन स्कीम तो ये कंपोजिशन स्कीम में क्या होता है, जैसे कभी-कभी टैक्स जो है जो नॉर्मल रेट से आपको देना है वो तो आप नॉर्मल रेट से टैक्स देते ही हो, और जैसे फाइव परसेंट, ट्वेल्व परसेंट, एटीन परसेंट या ट्वेंटी एट परसेंट नॉर्मल रेट से आप टैक्स देते ही हो। लेकिन कभी-कभी आपको जो है कंपोजिट रेट भी मिल जाते हैं, जैसे इनकम टैक्स में आपको प्रिजम्पटिव स्कीम मिल जाती है, तो प्रिजम्पटिव स्कीम में आप टैक्स देते हो लमसम एक अमाउंट हो। वैसे जीएसटी में भी कंपोजिशन स्कीम होती है। कभी-कभी इसके ऊपर यहाँ पे थ्री टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कंपोजिशन स्कीम पे। ओके, आ, हर एग्जाम में नहीं पूछते, लेकिन कभी-कभी थ्री टू फाइव मार्क्स के क्वेश्चन इसके ऊपर पूछते हैं। ये हमारा चैप्टर फाइव होगा। उसके बाद में चैप्टर सिक्स, ओके, उसके बाद में चैप्टर सिक्स जो है, ओके, तो ये चैप्टर सिक्स जो है वैल्यू ऑफ सप्लाई है। I repeat, value of supply. Value of supply में हमारा फोकस क्या रहेगा? हम वैल्यू ऑफ सप्लाई में आपको देखो, वैल्यू ऑफ सप्लाई के साथ कभी-कभी क्वेश्चन कैसे आते हैं, सप्लाई चैप्टर और सप्लाई के साथ वैल्यू ऑफ सप्लाई चैप्टर, ये कंबाइंड क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ये क्वेश्चन कभी-कभी, ये क्वेश्चन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस इसके ऊपर ज्यादा होते हैं, और यहाँ पे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस में जहां तक देखा जाए तो वैल्यू ऑफ सप्लाई इस चैप्टर पे, और ये कभी-कभी फाइव मार्क्स का आता है तो कभी-कभी एट मार्क्स का भी क्वेश्चन इसके ऊपर आ जाता है। तो जहां तक न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, तो आप ये चैप्टर न्यूमेरिकल क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट में लिख सकते हो। ये आपको करना है क्योंकि हर अटेम्प्ट में, हर अटेम्प्ट में ओके इसके ऊपर कुछ ना कुछ पूछा जाता है, इसलिए वैल्यू ऑफ सप्लाई एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। उसके बाद में चैप्टर सेवन, ओके नेक्स्ट लिखो चैप्टर सेवन, मेरे साथ लिख के देखो बेटा एक ओवरऑल। ओके यहाँ पे, यहाँ पे चैप्टर सेवन, और ये चैप्टर सेवन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आएगा time of supply. Time of supply हमें पढ़ना है। ओके थ्री टू, कभी कभी इसको थ्री टू फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस इसके ऊपर आ जाते हैं। Okay, time of supply including MCQ. उसके बाद में चैप्टर सेवन, उसके बाद में चैप्टर एट हम लिखे, लिखो लिखो मेरे साथ लिखो, इंडेक्स दिया होगा तो भी लिखो। मैं चाहता हूं कि आपका चैप्टर से ओके यहाँ पे आप फैमिलियर हो जाओ। टाइम ऑफ सप्लाई के बाद आपका चैप्टर आएगा एग्जम्पशन, और very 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 important chapter exemptions. और ये एग्जम्पशन चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपको मेरे साथ इस पे बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी एग्जम्पशन चैप्टर पे। मैं तो करूंगा ही, मेरे साथ साथ आपको भी करना है, क्योंकि दो हज़ार सत्रह से कभी ऐसा हुआ नहीं कि ये चैप्टर पे ओके कभी क्वेश्चन नहीं पूछा गया। कंटिन्यूअस ये चैप्टर पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जम्पशन, और क्वेश्चन यहाँ पे थ्री टू फाइव मार्क्स का हर एग्जाम में इसके ऊपर पूछा जा रहा है। कभी-कभी जब न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछते हैं तो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस में इसकी भी एडजस्टमेंट डालते थे, तो ये चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जनरली स्टूडेंट्स ओके जिन्होंने अटेम्प्ट दिया होगा तो ये चैप्टर इग्नोर कर देते हैं, छोड़ के चले जाते हैं, पर अब नहीं छोड़ना है, आपको मेरे साथ अच्छे से पढ़ना है। एक minute, chapter number eight, number seven, seven, अच्छा, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, समझ गया समझ गया। एक मिनट, थोड़ा ऊपर नीचे हो गया, यहाँ पे आपके इंडेक्स के हिसाब से ऊपर नीचे हो गया। ये एग्जम्पशन चैप्टर नंबर नाइन है, एग्जम्पशन चैप्टर नंबर नाइन है, थोड़ा थोड़ा आपने ये कर लेना। एग्जम्पशन चैप्टर नंबर नाइन है हमारे इंडेक्स में, और चैप्टर नंबर सेवन जो है प्लेस ऑफ सप्लाई है। Chapter number seven place of supply है, सही है। हाँ, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्यों इंपॉर्टेंट है प्लेस ऑफ सप्लाई? क्योंकि दोस्तों मैं आपको ये बता दूं, इसके पहले जीएसटी के सिलेबस में ये चैप्टर नहीं था। This chapter is newly inserted. तो ये चैप्टर पे इस बार कंपलसरी क्वेश्चन आएंगे, newly inserted in this new scheme, newly inserted under this new scheme. और इसके ऊपर फाइव मार्क्स के लिए क्वेश्चन आएगा, इसके फाइव मार्क्स के लिए क्वेश्चन आएगा। आप चैप्टर नंबर थोड़ा बदल दो ना, नीचे लिख दो चैप्टर नंबर सेवन। ओके, मुझे पता है आप कैसे एडिट करोगे, मैं समझ चुका हूँ आपका क्वेश्चन आने वाला था, ये भी मुझे पता था। चलो तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये जो है यहाँ पे place of supply, time of supply, उसके बाद में एग्जम्पशन। एग्जम्पशन आपके लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा। पर इस बार ये चैप्टर प्लेस ऑफ सप्लाई, भाई साहब ओके, ये चैप्टर कोई भी हालत में करके जाना, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा मतलब आएगा। तो ये चैप्टर नंबर नाइन था। उसके बाद में चैप्टर नंबर टेन लिखो। चैप्टर नंबर टेन में यहाँ पे payment of tax, payment of tax, payment of tax और एक TDS and TCS, TDS and TCS ये नया ऐड किया है और इसके ऊपर क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आएगा ही आएगा क्वेश्चन, बोलो आएगा ही आएगा, क्या आएगा? तो इसमें क्वेश्चन आएगा। तो इसके ऊपर क्वेश्चन आने के पूरे चांसेस है टीडीएस और टीसीएस पे, क्योंकि ये न्यूली इंसर्टेड टॉपिक है फॉर your attempt. उसके बाद में यहाँ पे चैप्टर नंबर इलेवन, नेक्स्ट यहाँ पे चैप्टर नंबर इलेवन। तो यहाँ चैप्टर नंबर इलेवन की अगर बात करें तो चैप्टर नंबर इलेवन यहाँ पे इनपुट टैक्स क्रेडिट, भाई साहब अगर ये चैप्टर नहीं पढ़ा तो आपने जीएसटी ही नहीं पढ़ा। Input tax credit ITC, a very very important chapter, very very important chapter ITC. उसके बाद में नेक्स्ट आपका चैप्टर होगा, लिखते जाओ एक बार इंडेक्स बना लेते। नेक्स्ट चैप्टर होगा चैप्टर नंबर ओके ट्वेल्व, और वो होगा रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन अंडर जीएसटी। ये आपको चैप्टर, ये थ्योरेटिकल चैप्टर है और ये थ्योरेटिकल चैप्टर कैसे मैनेज करना चाहिए। ओके, जनरली स्टूडेंट जो जीएसटी पढ़ते हैं तो ये चैप्टर इग्नोर कर देते हैं, रजिस्ट्रेशन, टैक्स इनवॉइस वगैरह, पर हम नहीं करेंगे। मैं इसमें आपको लिखवा के दूंगा, प्रेजेंटेशन स्किल सिखाऊंगा, कॉन्सेप्ट के साथ हम पूरा अच्छे से देखेंगे। और भाई साहब ये okay one of the best और इंटरेस्टिंग चैप्टर आपका हो जाएगा जो आप छोड़ते हो अग-, हर बार। तो चैप्टर नंबर ट्वेल्व, उसके बाद में Chapter number 13, okay, chapter number 13 जो है यहाँ पे तो लिखो चैप्टर नंबर 13 आपका जो आएगा tax invoice. Okay, tax invoice, marks लेता हूँ, मार्क्स लेता हूँ, 2 मिनट रुक जाओ। Tax invoice chapter number 13, उसके बाद में चैप्टर नंबर 14, चैप्टर नंबर 14 हमारा रहेगा accounts and records, accounts and records and e-way bill, and e-way bill, आपका अकाउंट्स रिकॉर्ड्स एंड ई-वे बिल। तो बेटा ई-वे बिल तो आपके लिए पहले था, लेकिन ये अकाउंट्स और रिकॉर्ड्स पहली बार इंट्रोड्यूस किया है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। ये टॉपिक नया ऐड किया है उन्होंने, अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स, ई-वे बिल तो पहले भी था, ओके, ये ऐड किया। और लास्ट हमारा रहेगा चैप्टर नंबर 15, तो टोटल हमें 15 चैप्टर्स पढ़ने हैं। चैप्टर नंबर 15 और वो रहेगा रिटर्न, वो रहेगा रिटर्न। तो registration, tax invoice, account records और रिटर्न, एमसीक्यू पकड़ के इसके ऊपर आपको ऑप्शन और एमसीक्यू ऑप्शन भी रहता है, ऑप्शन पकड़ के इसके ऊपर आपको 10 टू 15 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। 10 टू 15 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आईटीसी पे आपको 5 टू 8 मार्क्स का पूछा जाएगा। टीडीएस टीसीएस की बात करें और पेमेंट ऑफ टैक्स की बात करें तो 5 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस तरह से हमारा वेटेज रहेगा। ओके, और ये लास्ट वाले चैप्टर में आउट ऑफ 50 एमसीक्यू पकड़ के और ऑप्शन का पकड़ के आपको 10 टू 15 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। <clears throat> तो नो डाउट सारे चैप्टर्स बड़े इंपॉर्टेंट है। ओके, पर <clears throat> हमारा पढ़ने का तरीका रहेगा कैसा रहेगा, हम कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, फिर क्वेश्चन आपके बाजू में रहेगा, क्वेश्चन से क्वेश्चन देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस हम लिख के देखेंगे। लिखने का तरीका आपका कैसा होगा, आपकी राइटिंग प्रैक्टिस कैसी होगी, डेफिनेटली उसके ऊपर भी हमारा डिस्कशन होगा। ओके, और <clears throat> कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क दूंगा, मेरे साथ दिया हुआ होमवर्क 2 से 3 क्वेश्चंस आपको घर पे लिख के लाना है। तो दो तीस तीन क्वेश्चंस जो मैं आपको होमवर्क दूंगा वो आपको डेली बेसिस पे दूंगा और वो आप लिख के लाओगे और वो क-, पूरा कैसे आपने प्रेजेंट करना है मैं समझाऊंगा, और वो लिख के लाने के बाद मेरे साथ राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। तो भाई हमारा टारगेट है इस बैच में हमने हमको अराउंड 150 से 200 क्वेश्चंस होमवर्क के साथ, 200 क्वेश्चंस होमवर्क के साथ लिख के देखना है। Are you ready? Yes और नो? ओके, तो आप रेडी हो? यस। ओके, अब मैं आपको ये बता दूं, जो स्टूडेंट पहली बार यहां जीएसटी मेरे साथ पढ़ रहे हैं, हो सकता है कि जब मैं कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूं तब आपको पूरा समझ में ना आए, पर हम जो कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले 3 मोड में पढ़ने वाले हैं। पहला, पहला मैं आपको कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगा, ओके, वो चार्ट मैं बताऊंगा, दूसरा, तीसरा हम उसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, और फोर्थ नेक्स्ट डे मैं रिवाइज करूंगा। यानी 4 मेथड में एक कॉन्सेप्ट को पढ़ने वाले हैं। तो ऐसे सिचुएशन में जो स्टूडेंट पहली बार मेरे साथ जीएसटी कर रहे हैं, तो ये, अ, पेशेंस रखना, आपको पहले इसमें मोस्ट बहुत कुछ समझ में आएगा, कुछ छूट गया तो दूसरी इसमें हो जाएगा। जब हम क्वेश्चनर की प्रैक्टिस करेंगे, राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे तो उसमें कवर हो जाएगा, और जब आप चार्ट ड्रॉ करोगे उसमें कवर हो जाएगा बचा हुआ या ना समझा हुआ कॉन्सेप्ट, या फिर अब जब हम रिवाइज करेंगे तब उसमें कवर हो जाएगा। तो ये चार मेथड में कहीं ना कहीं आपका कवर हो जाएगा। आई एश्योर्ड यू, ओके, तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं कि आपका पूरा अच्छे से कवर होगा, ये मेरा आपको एश्योरेंस है, ठीक है, डन। तो इस तरह से हमारे फिफ्टीन चैप्टर हो गए, ओके, फिफ्टीन चैप्टर्स हो गए। इसलिए थोड़े पेशेंस रखना, जो पहली बार यहाँ पे जीएसटी पढ़ रहे हैं, जो यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं या कहीं तो भी पहले पढ़े हुए हैं, भाई साहब उनके लिए तो ये बैच, हाँ बता दूं, एक अच्छा स्कोर करने के लिए one of the best batch रहेगा। मैं सच में बताना चाहूंगा आपको, एक इस बार टैक्सेशन में कोई चांस नहीं छोड़ना है और अच्छा स्कोर करना है, और टैक्सेशन में अस्सी पार और जीएसटी में फोर्टी पार हमें लेना है। ओके, तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। हाँ, अगर किसी को कॉम्पैक्ट बुक ही बाय करना है तो अवेलेबल फॉर सेल है, हमारे वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। चलो, ये फिफ्टीन चैप्टर्स है। तो पहले अब देखो, पहले दो चैप्टर्स जो है जहां रिक्वायर्ड है, पहले दो चैप्टर जहां आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है और जो कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझना जरूरी है वहां हम ज्यादा एम्फेसाइज करेंगे। ओके, और जहां पे जस्ट थ्योरी है और एग्जाम में आने के कोई चांसेस नहीं है, वहां एक और लुक करके आगे बढ़ेंगे। इसलिए हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स जो पहले डेमो लेक्चर्स देख रहे हैं, तो जिसमें मैं पहले दो चैप्टर लेने वाला हूं, उनको थोड़ी स्पीड ज्यादा लगे, स्पेशली वो स्टूडेंट्स को, ओके, जो पहली बार जीएसटी पढ़ रहे हैं। पर बेटा मेरे पे ट्रस्ट रखना, प्लीज मेरे पे ट्रस्ट रखना, ओके, मैं आपका जीएसटी ऐसा बना दूंगा ना कि one of the favourite subject हो जाएगा। इसलिए ये मत समझना कि कुछ स्पीड ज्यादा चल रही है, आगे आगे देखो होता है क्या, और रियली जीएसटी आपका one of the favourite subject बन जाएगा। ठीक है, मेरे पे ट्रस्ट है, है या नहीं है? है तो फटाफट टी टाइप करो, स्पेशली वो स्टूडेंट जो पहली बार जीएसटी पढ़ रहे हैं। ओके, तो चलो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। डन। चलो बेटा, यहाँ हमारा पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आपके पास बुक नहीं भी होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं इसकी पीडीएफ शेयर आपको कर दूंगा, जो भी हम लिखेंगे इसकी पीडीएफ मैं शेयर आपको कर दूंगा, डोंट वरी। आपके पास बुक नहीं भी होगी तो डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है। अ, यहाँ पे <clears throat> अभी जो ये चैप्टर में जो भी हम डिस्कस करेंगे, जो लिखने का काम रहेगा वो तो आपको नोटबुक में लिखवा दूंगा, जो हम डिस्कस करेंगे वो डिस्कस जो है यहाँ पे पीडीएफ शेयर कर दूंगा, ठीक है, डन।
चलिए पहला चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं, basic concept of indirect taxes and constitutional provision of levy of GST, यानी इंट्रोडक्शन टू जीएसटी की कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है, जिसको नाम हमने दिया इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी। ओके, जो हमने पहला चैप्टर लिखा है। नाउ दोस्तों, अब जो है इस चैप्टर में हमें कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट होगा। अच्छा, जो पहली बार जीएसटी पढ़ रहे हैं, मैं जस्ट एक जानकारी लेना चाहता हूँ, जो पहली बार जीएसटी पढ़ रहे हैं उन्होंने इनकम टैक्स तो पढ़ लिया ना? अगर उन्होंने इनकम टैक्स पढ़ लिया तो वही आंसर देंगे, यस, वाई टाइप करेंगे, वही देंगे, दूसरे कोई नहीं। जो पहली बार जीएसटी पढ़ रहे हैं तो उन्होंने इनकम टैक्स पढ़ा हुआ है ना, अगर हाँ तो वाई टाइप करेंगे फटाफट, वाई टाइप करेंगे फटाफट। वेरी गुड, वॉइस क्लियर आ रही है ना सभी को? वॉइस सबको क्लियर आ रही है ना? वेरी गुड, ओके। चलो, तो पहला जो है आपका क्वेश्चन जैसे हम स्टार्ट कर देंगे, what is mean by tax, exam में नहीं पूछेंगे, लेकिन आपके जनरल नॉलेज के लिए बता दूं फटाफट। मैं पहले ही कह रहा हूं, पहले दो चैप्टर मेरे जहां रिक्वायर्ड है वहां एक्सप्लेनेशन और डिस्कशन डेप्थ में रहेगा, जो एग्जाम में पूछ सकते हैं कॉन्सेप्चुअली भी डेप्थ में रहेगा और वैसे भी डेप्थ में रहेगा। तो टैक्स का मतलब इनकम टैक्स में भी आपने पढ़ा होगा। टैक्स ये वर्ड डिराइव्ड फ्रॉम टैक्सो, ये एक मैंडेटरी फाइनेंशियल बर्डन होता है। ओके, मैंडेटरी फाइनेंशियल बर्डन होता है जो यहाँ पे लीगल एंटिटी पे लगाया जाता है, ठीक है। ये एक मैंडेटरी फाइनेंशियल बर्डन होता है जो यहाँ पे लोगों पे लगाया जाता है, क्योंकि गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और गवर्नमेंट अपना पैसा टैक्स से थ्रू कलेक्ट करती है। भाई गवर्नमेंट को पैसा क्यों चाहिए? तो अंडरलाइन करो, गवर्नमेंट आपको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है, उसके बाद में हेल्थ प्रोवाइड करती है, पब्लिक सर्विसेज प्रोवाइड करती है, एजुकेशन प्रोवाइड करती है, डिफेंस मिलिट्री प्रोवाइड करती है। तो भाई गवर्नमेंट पैसा लाएगी कहाँ से? तो गवर्नमेंट पैसा लाएगी टैक्स टैक्स से, जो उनका मेजर सोर्स ऑफ रेवेन्यू रहेगा। तो भाई ये जो आप रोड यूज करते हो, इंफ्रा यूज करते हो गवर्नमेंट का, ओके, हॉस्पिटल यूज करते हो गवर्नमेंट का, ठीक है, वहां सर्विसेज फैसिलिटी नहीं होती है पर यूज तो करते हो ना, ओके, या फिर ओके एजुकेशन सर्विस गवर्नमेंट बहुत सी बार फ्री प्रोवाइड करती है। तो ये सबके लिए गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और पैसा वो टैक्स से जनरेट करती है। नाउ अब देखो बेटा, दो टाइप के टैक्सेस होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स। कम ऑन, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और दूसरा होता है क्या, इनडायरेक्ट टैक्स। ओके, तो यहाँ पे कोई बता सकता है what is the difference between direct tax and indirect taxes? Okay, कोई बता सकता है कि what is the difference between direct tax and indirect taxes? फटाफट शेयर करते जाओ। ओके, आप क्या कहोगे, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया और सेम क्वेश्चन क्वेश्चन में है, इसलिए ओके यहाँ पे क्वेश्चन का ही कॉपी करके मैंने यहाँ डाला हुआ है। Okay, difference between direct and indirect taxes.
ठीक है, अब ये डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है कि यहाँ direct tax it is levied on income earn by the income earn by activities conducted, तो इनडायरेक्ट टैक्स ऑन प्रोडक्ट और सर्विसेज। क्या ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछेंगे सर? बहुत कम चांसेस है। लेकिन ये जो मेरे पढ़ाने के बाद आज आप घर पे, ये आपके लिए होमवर्क, ये लिख के देखना, जहां हम डब्ल्यू कह रहे हैं वो आपको लिख के देखना है। इस बैच का ऑब्जेक्ट मैं भी राइटिंग प्रैक्टिस लूंगा, आप भी राइटिंग प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। तो डायरेक्ट टैक्स आप कहोगे payable by person concern, indirect tax, indirect tax आप कहोगे on product and commodity, correct बेटा। पहला डिफरेंस है, okay, it is levied on income earning activity, तो इनडायरेक्ट टैक्स है जो प्रोडक्ट, गुड्स और सर्विसेज पे लगता है। चलो एक बार रीड कर लेते हैं, फिर मैं इसके बैकग्राउंड में बताता हूँ। दूसरा, दूसरा it is borne directly by the person paying the tax to the government. जो गवर्नमेंट को टैक्स दे रहा है, ओके, वही ये टैक्स बेयर करेगा, वो किसी और को पास ऑन नहीं करेगा। ओके, तो इनडायरेक्ट टैक्स किस पे होता है? It is shifted to other person as the person paying tax to the government and collect the same from ultimate consumer. Okay, indirect tax shift होता है from one person to another और entire tax is on ultimate consumer. Next एक डिफरेंस और भी है, डायरेक्ट टैक्स प्रोग्रेसिव नेचर में, indirect tax regressive nature. Sir ये प्रोग्रेसिव नेचर और रिग्रेसिव नेचर क्या होता है, हम बात करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे पहले मेरे साथ अंडरलाइन करते जाओ। When it is to be paid, it is paid after the income reaches in the in the hands of taxpayer. तो ये indirect tax before goods and services reaches in the hand of taxpayer. Tax collection direct tax में डिफिकल्ट है, तो ये कंपैरेटिवली इजी है। चलिए हर बात को यहां समझने की कोशिश करते हैं। अब देखो क्या है, ओके, एक एग्जांपल लेते हैं। भाई आज मेरा बैच हुआ, ओके, मैं समझ लो हूं यहाँ पे और मैं यहाँ पे, ठीक है, आज मेरा बैच चालू हुआ, okay, I earn some income, मैंने इनकम अर्न करी, अर्न सम इनकम, ठीक है, ये इनकम अर्न कर ली, समझ लो पांच लाख रुपए कमाया, अज्यूम अज्यूम पांच लाख कमाया, ओके, ठीक है, नेट प्रॉफिट शुद्ध मुनाफा पांच लाख रुपए कमाया, ठीक है। अब ये पांच लाख रुपए जो मैंने कमाया बेटा, थोड़ा ये दस मिनट का बैकग्राउंड डिस्कशन अच्छे से समझ लो तो थोड़ा आपको अभी क्लियर हो जाएगा कि डायरेक्ट टैक्स अलग है और इनडायरेक्ट टैक्स अलग है, ठीक है। और मैं फिर से कह दूं कि ये चैप्टर में थोड़ा रिपीटेशन लगेगा उन बच्चों को जिन्होंने जीएसटी मेरे पास किया होगा, मेरे पास किया होगा। पर चल एक दो चैप्टर के ओके, यहाँ पे स्टार्टिंग में तो इनिशियल स्टेज पे एक फ्लो आने के लिए चलने दो। हाँ, तो थोड़ा यहाँ पे <clears throat> वे मैंने जो है यहाँ पे फाइव लैक्स रुपीज जो है इनकम अर्न किया। अब ये पांच लाख रुपए इनकम अर्न किया, आपने इनकम टैक्स पढ़ा होगा। अब आपने इनकम टैक्स पढ़ा होगा तो भाई पांच लाख का इनकम टैक्स आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा, उसमें बेसिक एग्जम्पशन वगैरह और दस परसेंट। ओके, चलो मैं थोड़ा बेसिक एग्जम्पशन को बाजू में रखता हूँ, पांच लाख का दस परसेंट रेट लेते हैं। तो आपने पचास हजार ये इनकम टैक्स पे किया गवर्नमेंट को, तो आपके पास बचा कितना? तो आपके पास बचा चार लाख पचास हजार। ओके, आपके पास बचा चार लाख पचास हजार। अब समझ लो, ओके, मेरी वाइफ आई और मेरी वाइफ ने कहा ओ जी सुनते हो? मैंने कहा कहो। तो भाई अब ओजी ओजी कौन बोलता है, वो तो ओके विशु, <clears throat> नाम विशाल है। ओके, तो वो विशु, मैंने कहा हाँ, मुझे ना शॉपिंग के लिए यहाँ पे एक लाख रुपए चाहिए। मैंने बोला एक लाख शॉपिंग के लिए? हाँ। अब पचास हजार टैक्स, इनकम टैक्स मैंने दिया। भाई इनकम टैक्स कितना दिया मैंने? पचास हजार। ओके, इनकम टैक्स पचास हजार दिया, और ये इनकम टैक्स जो पचास हजार दिया तो अब बचा मेरे पास चार लाख पचास हजार। अब मेरे वाइफ ने शॉपिंग के लिए एक लाख रुपए मांगा, मैंने कहा ओके, मैंने कहा ठीक है ले लो, मैं ज़्यादा बहस करता नहीं हूँ। ओके, मैं यहाँ पे मेरे वाइफ को जो है ओके यहाँ नाइन्टी थाउजेंड दे चुका। ओके, नाइन्टी थाउजेंड मैंने मेरे वाइफ को दिए। अब मेरे वाइफ ने कहा कि अरे मैंने तो वन लाख मांगे। मैंने कहा हाँ मैंने वन लाख ही दिया हो ना। अरे ये वन लाख कहाँ पे है? नाइन्टी थाउजेंड है। मैंने कहा देखो मैंने कमाया था पांच लाख, टेन परसेंट का बर्डन मैंने लिया, अब मैंने टेन परसेंट का बर्डन लिया तो दिस बर्डन पास ऑन, तो तुमको भी ये बर्डन पास ऑन होगा। तो ऐसा समझो एक लाख रुपए मिल गया, जिसमें दस, दस हजार मैंने इनकम टैक्स का बर्डन तुम पे शिफ्ट कर दिया, शिफ्टेड बर्डन शिफ्टेड, तुमको नाइन्टी मिलेगा। ओके, बस नाइन्टी मिलेगा। मेरी वाइफ ने कहा अरे ये क्या है यार विशाल, ओके मैंने आपको नाइन्टी थाउजेंड मांग, मैंने आपको एक लाख रुपए मांगे, आपने मेरे को नाइन्टी थाउजेंड दिए, गलत बात है ना। ओके ये गलत बात है भाई, मैं ओके यहाँ पे आप मेरे साथ गलत कर रहे हो। मैंने कहा मैंने वन ही दिए है, बर्डन शिफ्टेड। इमेजिन करो अगर इनकम टैक्स का बर्डन शिफ्ट होता तो क्या हालत होती। समझ लो मेरी डॉटर्स, ओके माय सन, ये मेरे पास है। ओके, उन्होंने कहा पापा पापा स्कूल की फीस देना है। मैंने कहा ठीक है स्कूल की फीस देना है, कितनी? फिफ्टी थाउजेंड। मैंने उनको फोर्टी फाइव थाउजेंड दिए। और उन्होंने कहा पापा स्कूल में हमें स्कूल में फिफ्टी देना है। मैंने कहा देखो स्कूल वालों को कहो फिफ्टी मिल गए। उन्होंने कहा पापा कैसे? भाई मैंने पांच लाख कमाया था, मैंने टेन परसेंट का इनकम टैक्स दिया, नाउ दिस बर्डन शिफ्टेड, तो मैं आपको फोर्टी फाइव दे रहा हूं और स्कूल वालों को कहना बर्डन शिफ्टेड। ओके, वो, वो मेरे तरफ देखते रह गए और ओके यहाँ पे मेरे वाइफ की तरफ देख के मामा, मामा पापा को क्या हुआ आज? ओके यहाँ पे बर्डन शिफ्टेड बर्डन शिफ्टेड कर रहे हैं। मेरे पेरेंट्स आए, उन्होंने मेरे को पैसा मांगा, जिनके साथ मैं इनकम शेयर कर रहा हूँ, जिनके साथ मैं इनकम शेयर कर रहा हूँ, मेरे पेरेंट्स आए, उन्होंने पैसा मांगा, मैंने ओके वही टेन परसेंट काट के दे दिया। तो मैंने कहा बर्डन शिफ्टेड। भाई साहब अगर मैं ऐसा बर्डन शिफ्ट करते बैठा सबके ऊपर, ओके तो पता चलेगा शाम को मैं घर के बाहर और सब कह रहे हैं बर्डन शिफ्टेड।
मतलब मैं ये कहना चाहता हूं कि जिसके साथ हम इनकम शेयर करते हैं उसको इनकम टैक्स का बर्डन शिफ्ट नहीं करते, नहीं करते। This tax is payable by person concern. Okay, जो गवर्नमेंट को दे रहा है वही टैक्स देगा। He can not shift the burden of income tax to any other person. समझे क्या? समझे तो एस टाइप करो, समझे का एस टाइप करो। ओके, और मैं कहता हूं टाइप करो मतलब करो, तो आप बर्डन शिफ्ट नहीं कर सकते। तो burden of income tax can not be shifted with with a person. तो देखो भाई, मैं तो अब हो गया ना घर के बाहर, बैठा हूं स्टूडियो में आपको पढ़ाते हुए। ओके, सबने बर्डन शिफ्ट कर दिया, जा स्टूडियो में, ओके जा स्टूडियो में काम कर अपना। <laughs> Okay, this burden is shifted. तो ये जो था ये इनकम टैक्स था कि आप बर्डन शिफ्ट नहीं कर सकते। चलो अब बात करते हैं इनकम इनडायरेक्ट टैक्स की। अब देखो इनडायरेक्ट टैक्स जो है, ध्यान से सुनिएगा, ये एक बिजनेस टैक्स है। ओके, जैसे पहले मैं आपको बता दूं, पहले एक्साइज था, कभी नाम सुना है एक्साइज का? एक्साइज था, वैट था, ओके, या सेल्स टैक्स था, वैट था या आप उसे सेल्स टैक्स कहो, सेल्स टैक्स था, ठीक है। अब ये सब सब चले गए और आया जीएसटी, अभी आया जीएसटी। ये सारे बिजनेस टैक्स थे। ओके, ये सारे बिजनेस टैक्स थे। ये बिजनेस टैक्स थे मतलब कौन, कि अगर कोई बिजनेसमैन, आई रिपीट, क्या अगर कोई बिजनेसमैन यहाँ गुड्स बना रहा है, सर्विस दे रहा है और वो बेच रहा है, वो सेल कर रहा है, तो कोई बिजनेसमैन अगर वो सेल कर रहा है तो उसके ऊपर मैन्युफैक्चरिंग पे एक्साइज लगती थी, सेल्स पे वैट या सेल्स टैक्स लगता था, और अब आ गया जीएसटी। हम जीएसटी कैसे आया उसके बारे में बात करेंगे, हम जीएसटी कैसे आया उसके बारे में बात करेंगे, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। तो दोस्तों जो जीएसटी आया, ध्यान से सुनिएगा, तो ये जो जीएसटी आया यहाँ पे, <clears throat> हाँ, अब देखो ये बिजनेस टैक्स था और ये बहुत बहुत पहले से लगते आ रहा है। ओके, बहुत पहले से लगते आ रहा है, मतलब ऐसा आपको सच में कहूँ तो ओके पुराने जमाने से, यानी ये इनकम टैक्स से भी बहुत ओल्ड टैक्स है। पुराने जमाने में ओके अगर कोई अनादर किंगडम का बिजनेसमैन इस किंगडम में आता था तो उसको यहाँ के राजा को खुश करना पड़ता था, क्योंकि उसको इस किंगडम में आके बिजनेस करना है। तो इस किंगडम में आके बिजनेस करना है तो ये राजा को खुश करने के लिए वो राजा को गिफ्ट देता था कि भाई ये गिफ्ट लो या ये टैक्स लो और तुम्हारे इसमें मुझे बिजनेस करने दो। तो ये जो कोई भी बिजनेसमैन अगर बिजनेस के लिए कुछ पे कर रहा है, टैक्स दे रहा है, तो वो वहां के कस्टमर से रिकवर करेगा, बर्डन पास ऑन करेगा। यानी इन शॉर्ट ये पहले से पहले से बिजनेसमैन बिजनेस करने के लिए जो टैक्स लगा उसका बर्डन कस्टमर को शिफ्ट करते थे, क्योंकि भाई ठीक है राजा को दिया तो यहाँ के लोगों को लोगों से रिकवर कर लेंगे, बिजनेस करने को हमको अलाउ करो। तो समझ लो आप एक लाख रुपए का गुड्स बेच रहे हैं।
एक लाख रुपए का गुड्स बेच रहे हैं, तो एक लाख रुपए का जब गुड्स बेच रहे हैं तो उसके ऊपर टैक्स लगता था, बिजनेस टैक्स, पहले एक्साइज का हो, वैट का हो और आज जीएसटी का हो, जो भी है, टैक्स लगता था एट द रेट टेन परसेंट। और ये टेन परसेंट जो ओके टैक्स दिया गया, तो ये जो टैक्स यहाँ जो भी राजा होगा, गवर्नमेंट होगी, उनको टैक्स देते थे दस हजार बिजनेस का, और यहाँ के कस्टमर से वो रिकवर कर लेते, क्योंकि वो बिजनेस कर रहा है। बिजनेस करने के लिए जो भी खर्चा लगा वो खर्चा प्राइस में ऐड करके कस्टमर से रिकवर कर लिया। तो ये नेचर बना इनडायरेक्ट टैक्स का। इनडायरेक्ट टैक्स का नेचर बना कि tax is payable by person concern, मतलब यहाँ टैक्स जो देगा, okay, tax is payable by one person but shifted to another person, यानी वो टैक्स शिफ्ट हो जाएगा जिनको गुड सप्लाई किया, जिनको सर्विसेज सप्लाई की, क्योंकि वो बिजनेस टैक्स है। ये समझा क्या? ये समझा होगा तो इनडायरेक्ट टैक्स का आई टाइप करो, ये समझा होगा तो इनडायरेक्ट टैक्स का नहीं, ये कॉपी नहीं करना है, ये कॉपी वगैरह नहीं करना है, ये जस्ट कॉन्सेप्ट को समझना है। इनडायरेक्ट टैक्स का आई टाइप करो, चलो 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 फटाफट, समझा होगा तो आई टाइप करो, चलो चलो। तो ये ट्रांसफर होता है अनदर पर्सन को, पे ये करता है, सप्लायर करता है, सेलर करता है और अनदर पर्सन को ट्रांसफर होता है। चलिए दोस्तों, अब मैं ये पॉइंट पे आऊंगा। अब मुझे बताओ ये बंदे की, हाँ, और ये डिस्कशन अब मैं जो करने जा रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बंदे की जो सेल है, अज्यूम करते हैं पूरे साल की, फोकस बहुत चाहिए ये बैच में आपका, मेरे साथ, मेरे साथ ट्रिमेंडस फोकस चाहिए, तो आ, हम with in this time period बहुत अच्छा आउटपुट निकाल पाएंगे, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कोई डिस्टर्बेंस नहीं। वैट और सेल्स टैक्स क्या होता है? जब कोई सेल पे टैक्स लगता है तो उसको सेल्स टैक्स कहते हैं, और उसका नाम पड़ा बाद में वैट, वैल्यू एडेड टैक्स, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, जिसका नाम बाद में पड़ा वैट, वैल्यू एडेड टैक्स, जिसके बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है। चलिए, अब ये जो आप सेल कर रहे हो और ये सेल पे जो टैक्स लगता है, इसे जीएसटी आने के पहले सेल्स टैक्स कहते थे या वैट कहते थे, वैल्यू एडेड टैक्स कहते थे। अब उसका नाम जीएसटी हो गया है। चलो जो भी है, अब समझ लो यहाँ पे आप, आप बिजनेसमैन हो, आप कोई ट्रेडर हो, ट्रेडर, और ये जो आप ट्रेडर हो यहाँ पे आप सेल कर रहे हो, और ये जो आप सेल कर रहे हो, ध्यान से सुनिएगा, ये जो आप यहाँ पे सेल कर रहे हो, आप अपना profit and loss account, trading, trading और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना रहे हो। ओके, ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना रहे हो, ये तो आपको पता होगा। अब ये ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आप सेल्स बताओगे और सेल्स बताओगे एक लाख से।
जिसके ऊपर टैक्स अलग से गवर्नमेंट को पे करोगे और बर्डन पास ऑन करोगे। तो ये एक लाख का सेल आपने बताया, उसके अगेंस्ट में आप परचेज बताओगे, परचेस बताओगे, जो भी आपका जीपी आएगा, ग्रॉस प्रॉफिट आएगा, gross profit carry brought forward, फिर आपके एक्सपेंसेस हो गए, फिर यहाँ पे नेट प्रॉफिट आएगा। ये एक लाख रुपए में से आपने जो है नेट प्रॉफिट कमाया बीस हजार रुपए, नेट प्रॉफिट कमाया बीस हजार रुपए। अब आपने इनकम टैक्स तो पढ़ा होगा, तो ये बीस हजार पे पीजीबीपी, पीजीबीपी पढ़ा है आपने, यस, तो बीस हजार पे लग जाता है इनकम टैक्स, बीस हजार पे लग जाता है क्या बेटा, इनकम टैक्स। तो अब मुझे ये बताइए, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये बताइए कि यहाँ पे जो ये इनकम टैक्स लगा, ये ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड पे, ये एक लाख से ही बचा हुआ अमाउंट है जिसके ऊपर इनकम टैक्स लगाया जाए, इनकम टैक्स नेट प्रॉफिट पे लगता है। तो ऐसे सिचुएशन में ओके, आपको नहीं लगता कि यहाँ डबल टैक्स हो रहा है? उस एक लाख पे मैंने सेल्स टैक्स दिया जो इनडायरेक्ट टैक्स था, सेल्स टैक्स दिया जो इनडायरेक्ट टैक्स था, और उसी एक लाख से जो प्रॉफिट बचा उस पे इनकम टैक्स आया। तो to the extent of twenty thousand, to the extent of twenty thousand दो डबल टैक्स हो गया, क्योंकि ये ट्वेंटी थाउजेंड एक लाख में थे जिसके ऊपर मैंने सेल्स टैक्स दिया या जीएसटी दिया होगा या जीएसटी दिया होगा, और उसी एक लाख में से जब बीस हजार बचा तो वो बीस हजार पे इनकम टैक्स भी आया। तो आपको नहीं लगता है डबल टैक्सेशन हुआ to the extent of twenty thousand? अगर फर्स्ट थॉट में देखा तो हाँ यार, क्योंकि मैंने एक लाख पे जीएसटी भी दे दिया या पुराने इसमें सेल्स टैक्स दिया होगा, और अभी जो है उसमें से प्रॉफिट बचा तो उसमें से डबल टैक्स लग गया इनकम टैक्स पीजीबीपी में, तो ये तो डबल टैक्सेशन हुआ। यस और नो, लगता है कि नहीं लगता आपको? लगता है ना। तो फिर एक सवाल आ जाता है दिमाग में कि यार गवर्नमेंट क्या डबल डबल टैक्स ले रही क्या? तो यहाँ पे मैं आपको कह दूँ कि नहीं, गवर्नमेंट डबल टैक्स नहीं ले रही है। इनकम टैक्स लगाने का ऑब्जेक्ट अलग है, और यहाँ पे सुनिए, इनकम टैक्स लगाने का ऑब्जेक्ट अलग है यहाँ पे, और जीएसटी लगाने का ऑब्जेक्ट अलग है, ठीक है, यानी इनडायरेक्ट टैक्स लगाने का ऑब्जेक्ट अलग है। ध्यान से सुनिएगा, इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट है अलग है, इनडायरेक्ट टैक्स का ऑब्जेक्ट अलग है। सर ये ऑब्जेक्ट अलग है मतलब क्या? सुनो, ये ऑब्जेक्ट अलग है मतलब क्या? अब आप ये कहोगे कि सर इनडायरेक्ट टैक्स जो है, सुनिएगा, इनडायरेक्ट टैक्स अपनी जेब से थोड़ी दिया सर, वो तो ओके वो पे किया और burden pass on, burden shifted, ठीक है ना यार, बर्डन शिफ्टेड, पर टैक्स तो गवर्नमेंट के जेब में गया ना, इसके जेब से गया हो या इसके जेब से गया हो, गवर्नमेंट के पास गया ना। और यहाँ इनकम टैक्स जो है इसका टैक्स, ये भी टैक्स गवर्नमेंट के जेब में गया होना। हाँ बेटा, वैसे देखा जाए तो दो टैक्स है, पर दोनों के ऑब्जेक्ट अलग है। सर दोनों के ऑब्जेक्ट अलग है मतलब क्या? चलो मैं बता देता हूँ।
ये जो टैक्स लगाया ये बिजनेस टैक्स है। भाई तूने बिजनेस किया, लोगों से कमाया, तूने लोगों से कमाया, एक लाख रुपए में तुझे कमाई हुई टोटल, तो तूने कमाया, गवर्नमेंट कहती है हमको भी चाहिए, क्योंकि तू कमा रहा है तो हमको भी चाहिए, बिजनेस करने का टैक्स है। इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट क्या है? इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट है जो आपने इनकम अर्न की और अपने तिजोरी में रखी, उस तिजोरी पे टैक्स। अब इनकम टैक्स पिक्चर में कैसे आया, दो मिनट में बता देता हूं आपको। इनकम टैक्स ऐसे पिक्चर में आया कि इनडायरेक्ट टैक्स तो बिजनेस टैक्स तो बहुत पहले से चल रहा था, ओके, बहुत पहले से चल रहा था जो बिजनेस पे टैक्स लगाया जाता था। लेकिन कौटिल्य के जमाने में, यानी चाणक्य के जमाने में, कुछ राजाओं ने ये सोचा कि यार इकोनॉमी अनबैलेंस हो रही है, कुछ ऐसे वैश्य लोग जिसको बिजनेसमैन कहा जाता था, इनके ऊपर जब टैक्स लगाते हैं तो ये जो है टैक्स का बर्डन शिफ्ट कर देते हैं कस्टमर को, और जो मुनाफा कमाते हैं उनकी तिजोरियां भरते जा रही है। अब इनकी तिजोरियां भरते जा रही है तो इकोनॉमी डिवाइड होने लगी, रिच क्लास और पुअर क्लास। आज भी इंडिया में पूरे टोटल पॉपुलेशन में इनकम कमाने वाले जो इनकम टैक्स देते हैं वो सिर्फ थर्टी परसेंट है, सेवेंटी परसेंट तो इनकम टैक्स की इनकम के बिलो है, तो इनकम टैक्स पेयर बहुत कम है। तो तब राजाओं ने सोचा कि यार ये तो कुछ मुट्ठी भर लोग कम अपने तिजोरी में पैसा डाल रहे कमा कमा के, और हम जो टैक्स लगाते हैं उसका बर्डन पास पास ऑन कर देते हैं, तो क्यों ना इनके तिजोरी टैक्स लगाया जाए, इनके तिजोरियों से निकाला जाए। अगर इनके तिजोरियों से नहीं निकाला गया तो कुछ मुट्ठी भर लोगों के हाथ में पूरी इकोनॉमी चले जाएगी। जैसे आज लोग कहते हैं कि अंबानी अदानी के हाथ में पूरी इकोनॉमी जा रही है, मुट्ठी भर लोगों के हाथ में जा रही है, और ये उस किंगडम के लिए, उस कंट्री के लिए डेंजरस सिचुएशन है, वेरी डेंजरस सिचुएशन है। ओके, कुछ मुट्ठी भर लोग पूरा कंट्रोल कर लेंगे। तो कुछ राजाओं ने तिजोरी टैक्स लगाया कि भाई तुम्हारे तिजोरी से पैसा निकाला जाएगा और पब्लिक में लाया जाएगा। ओके, उसका नाम पड़ा इनकम टैक्स। तो इनकम टैक्स बिजनेस करने का टैक्स नहीं है। जो भी तिजोरी में पैसा आएगा, सैलरी से आओ, हाउस प्रॉपर्टी से आओ, कैपिटल गेन से आओ, बिजनेस से आओ, किसी से भी आओ, तिजोरी में पैसा आया तो पैसा निकालो वहां से। Don't allow anybody to accumulate the income. बात सुनना ध्यान से, don't allow anybody to accumulate the income. Okay, पैसा किसी के पास जमा मत होने दो, और उसका ऑब्जेक्ट था इनकम टैक्स। इसलिए इनकम टैक्स में आप टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट ऐसे स्लैब देखते हो कि आपका इनकम बढ़ा कि ट्वेंटी निकालो तिजोरी से, और बढ़ा तो थर्टी, और बढ़ा तो वो सेस के साथ फोर्टी, फोर्टी फोर परसेंट चले जाता है इनकम टैक्स। तो निकालो तिजोरी से पैसा और पब्लिक में लाओ, वो ऑब्जेक्ट होता है इनकम टैक्स का। इसलिए ये डबल टैक्सेशन नहीं।
इसका ऑब्जेक्ट इनकम टैक्स का टोटली अलग है, इसका ऑब्जेक्ट टोटली अलग है। ये बिजनेस टैक्स है, ये तिजोरी टैक्स है। आई होप आपको समझा होगा। इसलिए इसलिए जब आप इनकम टैक्स और idt पढ़ते हो तो दोनों को अलग अलग रखना। इनकम टैक्स ईयरली बेसिस पे असेस होता है क्योंकि तुम्हारा profit and loss profit and loss account yearly basis पे बनता है, जबकि ये ट्रांजैक्शन टैक्स है। जीएसटी ऐसा ईयरली बेसिस पे नहीं होता है। आपने अभी सेल किया, ओके, आपने अगर अभी सेल किया, सुनना, आपने इमीडिएट सेल किया, अभी के अभी इनवॉइस बनाना पड़ता है, और वो जो आपने इनवॉइस बनाया वो इनवॉइस अभी के अभी टैक्स असेस करना पड़ता है। जीएसटी ऐसा नहीं होता है, सेल्स टैक्स ऐसा नहीं होता है कि सेल कर दो और पूरे साल के बाद आना, नहीं, वो इमीडिएट टैक्स इनवॉइस में तब के तब क्वांटिफाई करना पड़ता है, <coughs> जबकि इनकम टैक्स ईयरली होता है। ये मेजर डिफरेंस है। दूसरा, income tax generally income earning activity पे लगता है। जो अब देखो, अब आपको समझेगा, income tax income earning activity पे लगता है। मतलब क्या कि जो जो सोर्स से तिजोरी में पैसा आएगा, फिर वो सैलरी से आओ, हाउस प्रॉपर्टी से आओ या किससे भी आओ, आपको टैक्स देना पड़ेगा। इनडायरेक्ट टैक्स बिजनेस टैक्स है, वो गुड्स और सर्विसेज पर लगेगा। ये तिजोरी टैक्स होने की वजह से, इनकम टैक्स तिजोरी टैक्स होने की वजह से you can not transfer the burden to any other, मतलब you can not shift the burden, क्योंकि तिजोरी से पैसा निकाला गया, तो वो बिजनेस थोड़ी है, तिजोरी से निकाला गया, तो you can not shift the burden. पर इनडायरेक्ट टैक्स बिजनेस टैक्स है, वो शिफ्ट होगा from one person to another person. दूसरा, इनकम टैक्स प्रोग्रेसिव नेचर का है, जिसके पास ज्यादा से ज्यादा तिजोरी में पैसा आते जाएगा। प्रोग्रेसिव मतलब जैसा पैसा बढ़ेगा वैसा पैसा निकालो, जैसा पैसा बढ़ेगा वैसा पैसा निकालो, सरचार्ज के साथ, ओके, जो सरचार्ज लगाया जाता है उसके साथ। तो higher the rate of tax for people with higher ability to pay, ये रिग्रेसिव नेचर का है। अब सर ये रिग्रेसिव नेचर का मतलब क्या? यहां पे ऐसा नहीं है इनडायरेक्ट टैक्स में कि पैसों वालों से ज्यादा निकालो, कम वालों से, ऐसा नहीं है। गुड्स या सर्विस फाइव परसेंट, वो गरीब आदमी खरीदे तो भी फाइव परसेंट, मुकेश अंबानी खरीदे तो भी फाइव परसेंट, ओके। तो इसमें क्या होता है, रिग्रेशन तैयार होता है। रिग्रेशन तैयार होता है मतलब गरीब आदमी सोचता है कि ये क्या, ये प्रोडक्ट मैं भी खरीदूं तो पांच परसेंट का टैक्स है, या ये प्रोडक्ट मैं भी खरीदूं तो ट्वेंटी एट परसेंट का टैक्स है, और मुकेश अंबानी भी खरीदे तो ट्वेंटी एट परसेंट का टैक्स है। गलत है ना, गरीबों से कम होना चाहिए। ओके, गरीबों की सुनो, अमीरों को लो, अमीरों से टैक्स लो। तो ऐसे सिचुएशन में दोस्तों जहां तक देखा जाए तो इससे क्या होता है, रिग्रेशन तैयार होता है। रिग्रेशन मतलब मिडिल क्लास पे हेवी बर्डन आ जाता है, पुअर क्लास पे हेवी बर्डन आ जाता है। और कई तो भी लोग अपोज करते हैं इनडायरेक्ट टैक्स को, लेकिन इंडियन इकोनॉमी ने बहुत अच्छे से मैनेज किया है। इंडियन इकोनॉमी में ये रिग्रेशन कम होना चाहिए, इसलिए हमने चार स्लैब बनाए जीएसटी के, five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent. Okay, ऐसे मेन चार स्लैब बनाए। जो डेली नेसेसिटी ऑफ लाइफ है उसको पांच परसेंट में रखा, जो मॉडरेट गुड्स है उसको ट्वेल्व में रखा, बाकी लग्जरी गुड्स को 18 और 28 परसेंट में रखा। तो ठीक है, अब जो पाँच परसेंट वाला गुड्स है वो बिस्किट है, बिस्किट मुकेश अंबानी खरीदे या भिखारी खरीदे, दोनों को पाँच परसेंट तो साथ में लगेगा। तो यहाँ पे रिग्रेशन इनडायरेक्ट टैक्स में होता है, पर इंडियन गवर्नमेंट ने उसको अच्छे से मैनेज करके रखा हुआ है। नेक्स्ट, नाउ इनकम टैक्स जो है, इनकम टैक्स कब पे होता है? ये साल में मेरे पास इनकम आ जाती है। इनकम टैक्स में दो ईयर होते हैं। ओके, यहाँ पे financial year and assessment year. क्यों? फाइनेंशियल ईयर मतलब जो ईयर का आपका पूरा प्रॉफिट निकलेगा और असेसमेंट ईयर मतलब जो ईयर में टैक्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पहले इनकम जेब में आती है और बाद में टैक्स देना पड़ता है। इनडायरेक्ट टैक्स में ऐसा नहीं है। इनडायरेक्ट टैक्स, बोलो मेरे साथ, जोर से बोलना मेरे साथ, ये ट्रांजेक्शन बेस्ड टैक्स है। आई रिपीट, आई रिपीट, बोलो जोर से, ये ट्रांजेक्शन बेस्ड टैक्स है। यहाँ पे कोई करंट ईयर और प्रीवियस ईयर नहीं होगा। ओके, यहाँ पे नहीं, ट्रांजेक्शन हुआ, मैंने गुड्स बेचा, मैंने फ्रिज बेची, मैंने टीवी बेचा, इनवॉइस में अभी के अभी जीएसटी लगाना पड़ेगा। ओके, तो ये ट्रांजेक्शन पे ही टैक्स लगाना पड़ता है, ये ट्रांजेक्शन होता है। जैसे मैं आपको सर्विस दे रहा हूँ, ओके, और ये सर्विस का जीएसटी अभी लगा होगा, ऐसा नहीं होगा कि मैंने सर्विस दी और मैंने कहा ठीक है अभी सर्विस ले लो, अगले साल ना मैं आपसे जीएसटी लूंगा। अब इमेजिन करो कि मैंने ऐसा कर दिया कि आपको सर्विस दी और आपको बोला कि अगले साल आपसे जीएसटी लूंगा, ओके, और अगले साल मैं आपको कॉल कर रहा हूँ, देखो बच्चों आपने जो सर्विस ली थी ना मेरे से उसका टैक्स देना है। आप बोलोगे कौन, हाँ हाँ आवाज नहीं आ रही, खत्म। ऐसा नहीं होता है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स में आपको इमीडिएट टैक्स देना होता है, ट्रांजेक्शन बेस्ड टैक्स होता है। यहां कोई असेसमेंट ईयर नहीं होता है, यहां कोई प्रीवियस ईयर नहीं होता है, यहां पे टैक्स इमीडिएट देने पड़ते हैं। समझे कि नहीं समझे? बोलो, समझे कि नहीं समझे? यस, वेरी गुड। उसके बाद में नेक्स्ट, यहां पे income tax difficult to collect. Okay, तो यहां पे ट्रांजैक्शन मतलब गुड्स और सर्विस। आप, मैं आपको ये आईपैड बेच रहा हूं भाई, आईपैड बेचने के पहले इनवॉइस ले, पैसा दे और फिर आईपैड दे, मतलब आपसे पहले मैं कलेक्ट कर लेता हूं फिर गुड्स देता हूं, इसलिए it paid okay before goods और service reaches to the tax payer. उसके बाद में next, income tax is difficult to collect. सुनना मेरी बात, income tax is difficult to collect क्यों? देखो भाई, यहां ना एक बार पैसा जेब में आ गया तो लोग इसको छुपाने का तरीका ढूंढते हैं, कैसे छुपाया जाए, ओके ये पैसा कैसे छुपाया जाए, छुपाने का तरीका ढूंढते हैं। फिर वो लोग प्लानिंग करते हैं, खर्चा ज्यादा बता देंगे, डमी खर्चे बता देंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, इनकम आ रही तो वाइफ का इनकम बता देंगे, ब्रदर का इनकम बता देते जो, जो सच में कुछ कमा नहीं रहे हैं, और अलग अलग रिटर्न फाइल करेंगे। तो लोग छुपा बहुत ज्यादा छुपाते हैं, इसलिए इनकम टैक्स की रेट ज्यादा होती है, गवर्नमेंट की कलेक्शन पावर ज्यादा लगती है इनकम टैक्स में। इनडायरेक्ट टैक्स में रिलेटिवली इजी है, क्यों? क्योंकि सेलर के बर्डन ही नहीं है, सेलर पे करता है एंड बर्डन पास ऑन।
बर्डन पास ऑन, तो बर्डन उसके ऊपर ही आ ही नहीं रहा है। हाँ, ऐसा नहीं कहूँगा कि इनडायरेक्ट टैक्स में चोरी नहीं होती, होती है चोरी इनडायरेक्ट टैक्स में। ओके, जहाँ कंपटीशन होती है, मेरे बाजू वाला ओके बेच रहा है जीएसटी लगा के, मैं सस्ते में बेचना है क्योंकि कस्टमर को अट्रैक्ट करना है, तो मैं विद बिल विदाउट बिल का ऑप्शन दूंगा, बिल नहीं चाहिए चलो ठीक है सस्ते में लेके जा। तो चोरी होती है पर कंपेरेटिवली कम चोरी होती है। और example income tax, wealth tax, okay ये एग्जाम्पल है। तो इनडायरेक्ट टैक्स के custom duty, GST, excise duty, service tax, sales tax, ये एग्जाम्पल है। तो चलो दोस्तों यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। ओके, और सिमिलर क्वेश्चन आपके क्वेश्चन में है। Okay, explain the difference between direct और इनडायरेक्ट टैक्सेस, ये आपको राइटिंग प्रैक्टिस में लेना है। समझा कि नहीं समझा? समझा होगा तो फटाफट सारे जो पहली बार जीएसटी कर रहे हैं, जिन्होंने किया होगा सभी फटाफट वन टाइप करो। चलो चलिए, तो अब ये इनडायरेक्ट टैक्स का नेचर कैसा है थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है, थोड़ा मैं आपको समझाता हूँ। अगर हम अभी आईटीसी की बात ना करें, अगर हम क्रेडिट की बात ना करें, अगर हम क्रेडिट की बात ना करें, एक सिंपल एग्जांपल ले जो जीएसटी आने के पहले चलता था, वैट आने के पहले चलता था, फिर इसमें अब वैट ये वर्ड आया कहाँ से, फिर जीएसटी आया कहाँ से, वो भी हम लेंगे, वो भी हम लेंगे। और मैं आपको कह रहा हूँ कि जो मैंने ये बुक दी है ये पूरे बुक से पढ़ाने वाला हूँ। फिर से मैं आप सभी को कह देना चाहता हूँ कि मैं पूरी ये बुक कवर करने वाला हूँ along with questionnaire, along with chart revision, along with chart revision. तो ये कोई हमारी रिवीजन बैच नहीं है जो सिर्फ चा-, चार्ट रिवीजन पर रॉकेट रिवीजन होती है, वो नहीं है। ये हम जीएसटी को और अच्छे से पढ़ रहे हैं। अगर आपने पढ़ा होगा या जो पहली बार पढ़ रहा होगा वो भी मेरे साथ अच्छे से पढ़ रहा है, क्योंकि इस बार हमारा टारगेट है क्या, 40 पार और पूरे टैक्सेशन में 80 पार। या आप समझे कि नहीं समझे? तो ये रेगुलर बैच की बुक है, ये जो मैं कॉम्पैक्ट दे रहा हूँ बिल्कुल रेगुलर बैच का ऐसा ही, ऐसा ही बुक है, क्वेश्चनर भी ऐसा ही है, सेम बुक आपको दिया जा रहा है, दिया जाएगा। डन। चलिए अब यहाँ पे नेक्स्ट आगे देखते हैं मैन्युफैक्चरर, एक पूरी कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। समझ लो मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को बेच रहा है, वैल्यू 1 लाख है, सेल्स टैक्स उसके ऊपर 10%। मैं अभी सेल्स टैक्स लूंगा, पुराना टैक्स लेते हैं, फिर हम जीएसटी में आते हैं, फिर हम जीएसटी में आते हैं। अभी नाम देता हूँ सिर्फ सेल्स टैक्स, या आज के करंट सिचुएशन में आपको कहना हो तो जीएसटी। ओके, सेल्स टैक्स नाम लेते हैं, तो 10% टोटल 1,10,000 हुआ। अब मैन्युफैक्चरर ने डिस्ट्रीब्यूटर को माल बेचा, तो डिस्ट्रीब्यूटर के लिए परचेस प्राइस हुई 1,10,000, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए परचेस प्राइस हुई 1,10,000। समझ लो इसका वैल्यू एडिशन।
इसका वैल्यू एडिशन यहाँ पे, और ये वैल्यू एडिशन हुआ यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड, इसने बीस हजार रुपये ऐड किए, ट्वेंटी थाउजेंड उसका वैल्यू एडिशन हुआ, ठीक है। अब एक सम, एक वर्ड पिक्चर में ला रहा हूं और वो वर्ड है वैल्यू एडिशन। अब ये वैल्यू एडिशन क्या होगा, यूट्यूब पे फिर से लास्ट टाइम बता रहा हूँ, तीन क्लास रहेंगे, डेमो क्लास, और ये फ्री क्लासेस नहीं है, ये पेड क्लासेस है, जो क्लास आप हमारे वेबसाइट से www.vsmartacademy.com से बाय कर सकते हो या हमारे एसोसिएटेड चैनल पार्टनर से बाय कर सकते हो, ठीक है। अब देखो आपको ये बता दूं, यहाँ पे वैल्यू एडिशन हुआ ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। अब ये जो वैल्यू एडिशन ट्वेंटी थाउजेंड है, वैल्यू एडिशन यानी क्या, ये वर्ड कहाँ से आया? एक लाख दस हजार में आपने परचेज किया, ये आपकी वैल्यू नहीं है, ये वैल्यू बन के आई है, सेलर ने आपको लगाई हुई है। इसमें आप क्या ऐड कर रहे हो, आप इस वैल्यू में क्या ऐड कर रहे हो? तो भाई आप जब बिजनेस करते हो तो आपके भी खर्चे लगते हैं। ओके, शॉप रेंट पे लिया, वेयर हाउस रेंट पे लिया, सैलरी दिया, तो इस गुड्स के वैल्यू में आप खर्चे करते हो आगे बेचने के लिए, ओके, आगे बेचने के लिए, तो उसको कहा जाता है वैल्यू एडिशन। तो आपने इस गुड्स में क्या वैल्यू एडिशन किया कॉस्ट टर्म में, तो आपकी सैलरी, रेंट, आपके और अदर खर्चे, कार्गो हैंडलिंग वगैरह, प्लस आपका प्रॉफिट। वैल्यू एडिशन का मतलब आपके एक्सपेंसेस प्लस आपका प्रॉफिट। ये समझा क्या? ये समझा होगा तो वीए टाइप करो। तो इसके आगे जब भी मैं वैल्यू एडिशन कहूं तो एक्सपेंसेस प्लस प्रॉफिट। अब ये जो एक्सपेंसेस प्लस प्रॉफिट आपके ट्वेंटी थाउजेंड है, तो आपने अगर गुड्स खरीदा होगा एक लाख दस हजार में, जिसपे टैक्स लग के आपको शिफ्ट हुआ। ओके, अच्छा मुझे ये बताओ, यहाँ पे ये दस हजार रुपए सेल्स टैक्स जो है, जो बिल में लगाया गया, जो इनवॉइस में लगाया गया, ओके, गवर्नमेंट को कौन देगा? तो मैन्युफैक्चरर देगा। यहाँ पे गवर्नमेंट को ये टैक्स मैन्युफैक्चरर देगा दस हजार रुपए और burden pass on, burden pass on. ये समझ में आया? ठीक है। अब देखो एक लाख दस हजार का उसका परचेस था, बीस हजार उसका वैल्यू एडिशन था, टोटल प्राइस कितनी हुई? टोटल प्राइस हुई वन लाख थर्टी थाउजेंड। अब ये जो one lakh thirty thousand price हुई, ये आगे और बेचेगा, जब भी आगे बेचा जाएगा तो फिर से टैक्स लगेगा, क्योंकि जब जब भी सेल होगा तो टैक्स लगता है और आज के करंट स्टेटस में जीएसटी लगता है। जब भी तुम आगे सप्लाई करोगे, सेल करोगे, तो इंडिया में जब जब भी कोई सेल करेगा तो एक टैक्स लगता है। पहले सेल्स टैक्स था, आज के इसमें जीएसटी लगेगा। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा यहाँ पे फिर से टैक्स लगा, क्योंकि आप भी सेल कर रहे हो। आप किसको सेल कर रहे हो? डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर को सेल कर रहा है। तो यहाँ टेन परसेंट टैक्स अज्यूम करते हैं, तो एक लाख तीस हजार पे टेन परसेंट यानी थर्टीन थाउजेंड, तो वन लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड हुआ। ओके, अब समझ लो इसका वैल्यू एडिशन। ओके, अब इसकी होलसेलर की परचेस है वन फोर्टी थ्री की, होलसेलर की परचेस है वन फोर्टी थ्री की। अब इसका वैल्यू एडिशन अगर आप देखोगे तो वैल्यू एडिशन है यहाँ पे थर्टी थाउजेंड। ओके, अब ये वैल्यू एडिशन मतलब क्या, उसके खर्चे प्लस उसका प्रॉफिट वो ऐड करेगा, तो उसने उस प्रोडक्ट में एडिशन कर दिया थर्टी थाउजेंड का, जिसमें उसका प्रॉफिट है, उसके खर्चे है। अब वन फोर्टी थ्री उसकी परचेस है, ओके, वन फोर्टी थ्री उसकी परचेस है। अब वो आगे सेल करेगा रिटेलर को, जब रिटेलर को आगे सेल करेगा तो वन फोर्टी थ्री प्लस थर्टी कितने हुए वन सेवेंटी थ्री, वन सेवेंटी थ्री और आगे वो सेल कर रहा है फिर से टैक्स लगेगा। तो ये जो फिर से साल टैक्स लगेगा सेल्स टैक्स, ये सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड उसको टैक्स लगा, वो आगे बेच रहा है रिटेलर को। अब रिटेलर को बेचने के बाद उसकी परचेस वन सेवेंटी थ्री की है, ओके, रिटेलर की परचेस वन सेवेंटी थ्री की हुई और उसकी सेल्स, अब ये सेल्स जो है ओके, तो इसका वैल्यू एडिशन होगा, इसका वैल्यू एडिशन होगा। अब बेटा इसका जो वैल्यू एडिशन होगा तो इसका वैल्यू एडिशन ले लो यहाँ पे, आ, एक एक मिनट, वन नाइंटी, वन नाइंटी थ्री हंड्रेड चाहिए। इसने वन नाइंटी थ्री हंड्रेड में खरीदा और इसका वैल्यू एडिशन यहाँ पे ले लेते हैं फोर्टी थाउजेंड, इसका वैल्यू एडिशन फोर्टी थाउजेंड ले लेते हैं। अगर इसका वैल्यू एडिशन फोर्टी थाउजेंड हो जाता है तो ये सिचुएशन में वो आगे अल्टीमेट कंज्यूमर को टू थर्टी थ्री थ्री हंड्रेड, ओके, तो two lakh thirty thousand three hundred और उसके ऊपर सेल्स टैक्स twenty three thousand zero thirty, okay, twenty three thousand zero thirty मतलब ये कितना टू फिफ्टी थ्री थ्री थर्टी में बेचा गया, ओके, बेचा गया। तो दोस्तों मुझे ये बताइए, ध्यान से सोच के समझ के ये बताइए कि आपने ये जो बेचा है, आई रिपीट, आपने ये जो गुड्स बेचा है, ठीक है, ये जो गुड्स आपने बेचा और लास्ट अल्टीमेट कंज्यूमर को ट्रांसफर किया, ये ट्रांजैक्शन समझ में आए क्या? ये ट्रांजैक्शन समझ में आए होगे तो फटाफट टी टाइप करो, ओके, ट्रांजैक्शन समझ में आए होगे तो फटाफट टी टाइप करो फटाफट। चलिए चलो देखो, अब पहले वाले मैन्युफैक्चरर ने टैक्स लगाया दस हजार, और मेरे साथ यहाँ पे कनेक्ट रहना, दस हजार टैक्स लगाया। मुझे ये बताओ, इसने जो दस हजार टैक्स लगाया मैन्युफैक्चरर ने, and burden pass on, burden pass on. अब आगे डिस्ट्रीब्यूटर ने टैक्स लगाया थर्टीन थाउजेंड और गवर्नमेंट को पे किया थर्टीन थाउजेंड, गवर्नमेंट को पे किया थर्टीन थाउजेंड, ठीक है। अब इसने जो गवर्नमेंट को पे किया थर्टीन थाउजेंड यहाँ पे, क्योंकि इसने टैक्स लगाया थर्टीन थाउजेंड, केयरफुली अगर आप ये ट्रांजेक्शन को देखते हो तो इसने जब आगे बेचा इसको डिस्ट्रीब्यूटर को, तो वन थर्टी में क्या ये टेन इंक्लूडेड थे? यस, लिखना यस, लिखना यस। ये वन थर्टी में क्या ये टेन इंक्लूडेड थे? यस। और ये वन थर्टी में अगर ये टेन इंक्लूडेड थे यहाँ पे टेन थाउजेंड, और उसके ऊपर वापस टैक्स लगाया गया, क्योंकि सेल हुआ, सेल हुआ तो वापस उसके ऊपर टैक्स लगाया गया। तो 143 जो प्राइस हुई उस 143 में ये 10 भी इंक्लूडेड है जो मैन्युफैक्चरर ने लगाया, और ये जो 13 है वो भी इंक्लूडेड है, इंक्लूडेड है। फिर आगे, आगे जब ये होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर को गुड्स बेच रहा है तो फिर से टैक्स लगा, क्योंकि सेल हुआ, सेल हुआ तो फिर से टैक्स लगा। तो ये 173 में जब बेचेगा तो ये 173 में उसकी वैल्यू एडिशन करके बेचेगा। अब ये 173 में वैल्यू एडिशन करके बेचेगा तो इसमें ये 10 भी इंक्लूडेड है, 13 भी इंक्लूडेड है, और फिर से 10% टैक्स लगा, फिर से 10% टैक्स लगा और गुड्स आगे बढ़ गया। अब इसका वैल्यू एडिशन समझ लो 40,000 है, आई रिपीट, इसका वैल्यू एडिशन 40,000 है। तो ये आगे 233 300 में बेच रहा है। ये 233 300 में 10,000 भी इंक्लूडेड है, ये 13,000 भी इंक्लूडेड है, ये 17,300 भी इंक्लूडेड है। ओके, और फिर से टैक्स लगा, मतलब जहां जहां भी पूरा टैक्स लगा, okay, entire burden pass on to the ultimate consumer. ध्यान से देखना, entire burden is pass on to the ultimate consumer. ये समझा क्या? तो यहां पे पहला जो इनडायरेक्ट टैक्स का प्रिंसिपल है, इनडायरेक्ट टैक्स का प्रिंसिपल है कि जब तक गुड्स या सर्विस अल्टीमेट कंज्यूमर तक नहीं पहुंचती है, सुनना, जब तक गुड्स अल्टीमेट कंज्यूमर तक नहीं पहुंचती है तब तक बर्डन आगे पास ऑन होते रहेगा, ओके, पास ऑन होते रहेगा और पूरा बर्डन अल्टीमेट कंज्यूमर तक आएगा। क्या ये पहला प्रिंसिपल सबको क्लियर, अल्टीमेट कंज्यूमर वाला? अगर सबको क्लियर तो यूसी टाइप करो, U, U ultimate consumer, U C, okay, Lucy नहीं, नालायक, ठीक है। तो अल्टीमेट कंज्यूमर को वो पास ऑन हो जाएगा, एंटायर बर्डन अल्टीमेट कंज्यूमर पे शिफ्ट हो जाएगा। यस और नो? चलिए, लेकिन आप केयरफुली देखते हो तो जीएसटी आने के पहले जब सेल्स टैक्स वगैरह था, वैट, ओके, वैट आने के पहले जब सेल्स टैक्स वगैरह था, तो यहां पे अगर केयरफुली देखते हो तो क्या आपको नहीं लगा टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है यहाँ पे, like compounding interest, tax on tax है नहीं क्या? ये 130 में 10 इंक्लूडेड है और ये 130 में 10 इंक्लूडेड है, उसके ऊपर फिर से टैक्स लगाया गया। फिर ये ओके 173 में ये दोनों इंक्लूडेड है और फिर से टैक्स लगाया गया, और फिर 230 में तो ये चारों इंक्लूडेड है, फिर से टैक्स लगाया गया। भाई साहब tax on tax, tax on tax, tax on tax, tax on tax लगते जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे ये तो टैक्स ऑन टैक्स लगा के प्राइस जो है वो तो सुपर बढ़ा दिए इन्होंने, और इसको कहा जाता है, बोलो मेरे साथ जय हिंद, ओके, इसको कहा जाता है कैस्केडिंग इफेक्ट। बोलो मेरे साथ कैस्केडिंग इफेक्ट, इसको कहा जाता है कैस्केडिंग इफेक्ट। और इंडिया में ऐसा हुआ, ओके, वैट आने के पहले, जीएसटी आने के पहले इंडिया में कैस्केडिंग इफेक्ट हुए।
ओके, और मैं आपको कहूँ अब इनकम टैक्स बीच में मत लाना, इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट ही अलग है, वो तिजोरी टैक्स है, उसको इनडायरेक्ट टैक्स से कंपेयर मत करना, उसका ऑब्जेक्ट ही अलग है। ये बर्डन पास ऑन होता है, इनकम टैक्स पास ऑन नहीं होता है। ओके, इनकम टैक्स जो आपकी इनकम कहेगी आपकी तिजोरी से पैसा गवर्नमेंट लेके जाएगी, इससे इनकम टैक्स यहाँ पे अलग ही है। ओके, तो इसको कहा जाता है कैस्केडिंग इफेक्ट, और जीएसटी इसके वजह से लाया गया। ओके, ये जो कैस्केडिंग इफेक्ट हो रहे थे गुड्स एंड सर्विसेज के, ओके, गवर्नमेंट को ये खत्म करने थे और इसके वजह से जीएसटी लाया गया। अब इसको रिमूव कैसे किए, खत्म कैसे किए, हम आगे देखेंगे। आई रिपीट, हम आगे देखेंगे। समझ में आया क्या आपको? तो चलिए भाई साहब, ओके, ये हमने एक कॉन्सेप्ट को समझा कि इनडायरेक्ट टैक्स जो है वो अल्टीमेट कंज्यूमर को पास ऑन होता है। हाँ, पुराने टैक्सेस जो थे उसमें कैस्केडिंग इफेक्ट थे। ओके, उसमें कैस्केडिंग इफेक्ट थे। चलिए अब थोड़ा आगे के डिस्कशन पे बढ़ते हैं। हाँ, आते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पे। तो हमने अभी तक डिफरेंस बिटवीन डीटी और idt देखा, दोनों टोटली अलग है। डीटी तिजोरी टैक्स है जो आपके इनकम पे लगती है, जो तिजोरी से गवर्नमेंट निकालना चाहती है। इनडायरेक्ट टैक्स ये बिजनेस टैक्स है, जैसे जैसे गुड्स और सर्विसेज आगे बढ़ेगा वैसे ये टैक्स लगते जाएगा, and entire burden is on ultimate consumer. हाँ, एक बात आपको और बता दूं, ओके, एक बात आपको और बता दूं, यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्स, इसे इनडायरेक्ट टैक्स क्यों कहते हैं, डायरेक्ट टैक्स क्यों नहीं कहते, इसको इनडायरेक्ट टैक्स क्यों कहते हैं, ये पॉइंट थोड़ा अच्छे से समझ लो। ओके, तो अब मैं आपको ये कह दूं कि पूरा टैक्स इस बंदे पे आया हुआ है, पर यानी इस बंदे ने पूरा चेन का टैक्स दिया है, पर डायरेक्टली नहीं दिया है गवर्नमेंट को। ओके, इस बंदे ने इनडायरेक्टली दिया है, क्योंकि सब लोगों ने अपना अपना टैक्स गवर्नमेंट को पे किया। इस बंदे ने 17,300 दिया, इस बंदे ने गवर्नमेंट को, ओके, यहाँ पे जो है, इस बंदे ने गवर्नमेंट को यहाँ पे 23,030 टैक्स दिया। सब लोगों ने अपना अपना टैक्स गवर्नमेंट को पे करके बर्डन पास ऑन कर दिया। तो अगर केयरफुली देखा जाए तो बर्डन किसी ने नहीं लिया, बर्डन अल्टीमेट कंज्यूमर ने लिया, और, और ये अल्टीमेट कंज्यूमर ने जो बर्डन लिया वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को नहीं दिया, वो इनडायरेक्टली इनके थ्रू गवर्नमेंट को दिया, इसलिए टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स कहा जाता है। आपने मेरा कोर्स बाय किया, उसमें आपने जीएसटी दिया है, पर आपने जाके गवर्नमेंट को दिया क्या? नहीं, आपने मेरे को दिया और मैंने गवर्नमेंट को पे किया। तो इसलिए जो पेयर है, जो अल्टीमेट कंज्यूमर है टैक्स का, ओके, वो, वो जो टैक्स दे रहा है वो टैक्स बेटा डायरेक्टली नहीं, वो टैक्स इनडायरेक्टली दे रहा है। अरे इनडायरेक्ट टैक्स तो बच्चा बच्चा देता है भाई। बच्चा जब चॉकलेट खरीदने जाता है तो एमआरपी इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस वो भी टैक्स देता है, पर वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को नहीं दे रहा है, वो इनडायरेक्टली गवर्नमेंट को दे रहा है। इसीलिए दोस्तों इसे इनडायरेक्ट टैक्स कहा जाता है। I hope you understood.
ओके, ये बिजनेस टैक्स है। अल्टीमेटली जो गुड्स और सर्विस कंज्यूम करेगा, अल्टीमेटली जो गुड्स और, क्योंकि ये टैक्स पर्सन पे नहीं है, ये टैक्स गुड्स पे है। गुड्स आगे आगे बढ़ेगा और अल्टीमेटली जो गुड्स कंज्यूम करेगा, अल्टीमेटली जो सर्विस कंज्यूम करेगा उस पे टैक्स होगा। इसलिए इनकम टैक्स पर्सन पे है। तो ये जो टैक्स है ये गुड्स और सर्विसेज पे है। ओके, गुड्स आगे आगे बढ़ेगा, जो अल्टीमेट कंज्यूम करेगा उसके ऊपर टैक्स आएगा। ठीक है, तो ये जो है बेटा, चलो अब आते हैं आगे के डिस्कशन, अब आते हैं आगे के डिस्कशन। यहाँ पे नहीं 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 सेशन मैं आपको सबको बता दूं, मैंने ये सारी चीज़ें बताई हुई है आपको। ओके, तो आपको फिर से एक बार बता दूं, हमारे सेशंस जो रहेंगे वो आवर्स रहेंगे, सेवेंटी टू एटी आवर्स का बैच चलेगा और इसमें अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी फाइव सेशंस के आसपास चलेगा। ठीक है, ट्वेंटी फाइव के सेशंस के आसपास चलेगा। देन चलो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पे आ जाओ। आर्टिकल, अब देखो कोई भी टैक्स अगर लगाना हो, ध्यान से सुनना, कोई भी टैक्स अगर लगाना हो तो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी चाहिए। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी जो है ये कहाँ से मिलती है? तो तीन आर्टिकल हम पढ़ने वाले हैं, आर्टिकल 265, 245, 246, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की प्रोविजंस हमें जीएसटी लगाने का पावर देती है। तो क्या हमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जीएसटी लगाने का पावर देता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स लगाने का पावर देता है? तो चलिए स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं। पहले आर्टिकल 265। आर्टिकल 265 क्या कहता है? आर्टिकल 265 कहता है no tax shall be levied और collected except under the authority of law. आप कोई भी टैक्स कलेक्ट करना चाहते हो, वो डायरेक्ट हो या वो इनडायरेक्ट हो, कोई भी टैक्स अगर आप कलेक्ट करना चाहते हो तो वो केस में पहले लॉ बनाना पड़ेगा और वो लॉ बना के वो आप टैक्स कलेक्ट कर सकते हो। जब तक इंडिया में उसका लॉ नहीं बनेगा आप कोई भी टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते, वो डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो। इसलिए इनकम टैक्स के लिए उन्होंने एक्ट बनाया, इनकम टैक्स एक्ट 1961। कुछ याद है आपको? यस। दूसरा, अगर आप देखते हो तो यहाँ पे जीएसटी के लिए लॉ बनाया गया जिसमें हम आगे पढ़ने वाले हैं, C G S T, S G S T, I G S T, okay, ऐसे कुछ लॉज बनाए गए जो जीएसटी के लिए बनाए गए और हम वो जीएसटी के लिए देखेंगे।
ओके, आगे इसको थोड़ा और अच्छे से पढ़ेंगे। ओके, कितने जीएसटी लॉज है, हमें सिलेबस में कितने हैं। ओके, ये तो जस्ट इंट्रोडक्शन पार्ट में पढ़ा पढ़, पढ़ा रहा हूँ आपको, तो वो हम आगे देखेंगे। उसके बाद में ओके, यहाँ पे <clears throat> आर्टिकल 265 कहता है कि आप कोई भी टैक्स लगाना हो उसका लॉ बनाओ, ठीक है। उसके बाद में आर्टिकल 245 कहता है कि it empowers parliament to make a law for whole or any part of the territory of India and legislature of state to make the law for whole or any part of the state. ये आपने पढ़ा होगा। हाँ, अगर सेंट्रल में लॉ बनाना है तो पावर पार्लियामेंट के पास है, सेंट्रल में लॉ बनाना है तो पावर पार्लियामेंट के पास है, और अगर आपको यहाँ पे स्टेट में लॉ बनाना है तो लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट यानी लोकसभा एंड विधानसभा। ओके, स्टेट लॉ बनाना है तो विधानसभा बनाएगी और सेंट्रल का लॉ बनाना है तो पार्लियामेंट बनाएगी। तो इन दोनों के पास पावर है, क्योंकि आप सबको पता है इंडिया फेडरल स्ट्रक्चर है, govern by two types of government, centre and state. तो सेंटर इंडिया लेवल पे लॉ बनाती है और स्टेट जो है यहाँ पे ओके, और आप जो है स्टेट जो है वो स्टेट से रिलेटेड लॉ बनाता है। Allocation between the union and state is spelled out in article 246 of the Constitution of India. हाँ, अब ये जो है आगे हम बताएंगे कि कौन से मैटर पे सेंट्रल लॉ बनाएगा, कौन से मैटर पे स्टेट लॉ बनाएगा, ये उन्होंने दिया आर्टिकल 246 में। ये तो आपने इनकम टैक्स में भी पढ़ा होगा, ये तो आपने लॉ में भी पढ़ा होगा, ये प्रोविजंस, आर्टिकल्स, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस आपने पढ़ी होगी। तो अब हमारे सामने सवाल क्या है? हमारे सामने सवाल है कि जीएसटी जो लॉ बनाना है, क्योंकि हम जीएसटी पढ़ रहे हैं, तो जीएसटी ये लॉ सेंटर बनाता है, स्टेट बनाता है, या दोनों मिलकर बनाते हैं? चलिए थोड़ा पढ़ने की कोशिश करते हैं। नाउ अब आते हैं हमारे डिस्कशन में इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी। आपको बता दूं, ओके, ये एग्जाम के लिए जरूरी नहीं है, ये जस्ट रीड कर लेना। मैं जहां आर लिखूं वहां पे समझ लेना कि जस्ट रीड करना है। और सच में कहूँ तो आपको ये रेगुलर बुक से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैं करवाऊंगा और आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करना है मेरे साथ। Introduction to GST. GS significant indirect tax reform है। ओके, सारे पुराने टैक्सेस को खत्म कर दिया गया, excise duty, service tax, VAT, CST, luxury tax, और सभी जो जितने भी टैक्सेस गुड्स पे लगते थे, जितने भी टैक्सेस सर्विसेज पे लगते थे 2017 के पहले, सभी टैक्सेस को खत्म करके उन्होंने लाया GST, goods and services tax. मतलब आज इंडिया में ओके गुड्स और सर्विसेज का एक ही टैक्स लगेगा जिसका नाम होगा जीएसटी। ओके।
GST encompassing both goods and services. GST अभी जो लगता है वो गुड्स और सर्विसेज पे लगता है। अराउंड 160 कंट्रीज जो है जीएसटी ओके और वैट मैकेनिज्म लगा चुकी थी, इंडिया बहुत लेट हो गया। ओके, और ये इंडियन गवर्नमेंट ने अच्छी स्टेप भी लिया, क्योंकि क्या होता था इंडिया में पहले इतने अलग अलग टैक्सेस थे गुड्स और सर्विसेज पे, तो सारे टैक्सेस को खत्म करके इन्होंने लाया जीएसटी। और जीएसटी इन्होंने जो लाया वो यहाँ पे कब लाया बेटा जीएसटी? तो 1 जुलाई 2017 को लाया। और मोदी जी ने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया और पुराने टैक्सेस को खत्म कर दिया। और जीएसटी अब ओके अलग अलग टैक्सेस नहीं लगेंगे, जब भी आप गुड्स बेचोगे, जब भी आप सर्विसेज बेचोगे तो एक ही टैक्स लगेगा और उसका नाम होगा GST. Many countries have unified GST system now. Okay, अब ये बात समझ लो, बहुत से कंट्री में एक ही जीएसटी है, पर इंडिया में एक जीएसटी नहीं है। इंडिया में ड्यूअल मॉडल ऑफ जीएसटी है, सीजीएसटी, एसजीएसटी और कुछ केस में आईजीएसटी लगता है। हम डेफिनेटली यहाँ पढ़ेंगे कब सीजीएसटी लगता है, कब एसजीएसटी लगता है, कभी आईजीएसटी लगता है। पर बहुत सारे कंट्री में ऐसे अलग अलग जीएसटी नहीं है, एक ही नाम है जीएसटी। लेकिन हमारा कंट्री में फेडरल स्ट्रक्चर है और फेडरल स्ट्रक्चर होने की वजह से ओके हमने जो जीएसटी लाया, सुनना, फेडरल स्ट्रक्चर होने की वजह से हमने जो जीएसटी लाया वो जीएसटी यहाँ पे ओके वो जीएसटी जो है वो यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए ड्यूअल मॉडल में आया और सीजीएसटी और एसजीएसटी के मॉडल में आया जो इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट पे लगता है। हम आगे देखेंगे। तो हमने जो लाया ड्यूअल मॉडल ऑफ जीएसटी लाया, और जीएसटी लाने के लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में संशोधन हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल पास हुआ, और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये याद रखना हंड्रेड एंड फर्स्ट अमेंडमेंट कर दी गई और हंड्रेड एंड फर्स्ट अमेंडमेंट करके जीएसटी लाया गया। सर एग्जाम के हिसाब से क्या इस थ्योरी को लर्न करना है? बिल्कुल नहीं, पढ़ना बिल्कुल भी नहीं है। ओके, ये जो है कीप इन प्रायोरिटी सी, कोई भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। ओके, ये सिर्फ आपके नॉलेज के लिए है। तो जहाँ मैं सी कहूँ मतलब आपको जस्ट रीड करके छोड़ देना है, नहीं पढ़ना है तो मत पढ़ना। ओके, पर ये एक जस्ट बैकग्राउंड मैंने आपको बताया। नाउ जब इंडिया में जीएसटी लाया गया तो जीएसटी के टोटल जो है यहाँ पे पाँच एक्ट है, ध्यान से सुनिएगा। पहला एक्ट है सीजीएसटी। कोई बताएगा सीजीएसटी यानी क्या? ओके, सीजीएसटी एक्ट 2017, ये तो आपको पता ही होगा। सीजीएसटी एक्ट 2017 मतलब क्या? Central goods and services tax, central goods and services, service नहीं, सर्विसेज टैक्स एक्ट 2017। दूसरा बेटा एसजीएसटी, एसजीएसटी एक्ट 2017, 2017 वो कहा जाता है state, state goods and services tax act 2017। और कुछ स्टेट में एसजीएसटी नहीं लगता है, कुछ स्टेट में यूटीजीएसटी लगता है, यूटीजीएसटी।
Act 2017। मतलब अगर कोई यूनियन टेरिटरी है और यूनियन टेरिटरी जो स्टेट नहीं है, जैसे अंडमान निकोबार यूनियन टेरिटरी है, तो अंडमान निकोबार में यूटीजीएसटी लगता है। आई रिपीट, अंडमान निकोबार में एसजीएसटी नहीं लगता है। जैसे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र स्टेट है तो महाराष्ट्र स्टेट है तो एसजीएसटी लगता है। और अगर आप अंडमान निकोबार में देखोगे तो वहाँ एसजीएसटी के जगह रिप्लेसमेंट में यूटीजीएसटी लगता है। ओके, यूटीजीएसटी मतलब यूनियन टेरिटरी, बोलो मेरे साथ जोर से, यूनियन टेरिटरी जीएसटी लगता है। उसके बाद में थर्ड, ओके, तीसरा जो है वो है आईजीएसटी। कोई बताएगा what do you mean by IGST act 2017? What do you mean by IGST? IGST कोई बताएगा मेरे को? यस बोलो फटाफट। आईजीएसटी कोई बताएगा? आईजीएसटी मतलब इंटरस्टेट या इंटीग्रेटेड। आईजीएसटी मतलब इंटीग्रेटेड, आई का मतलब यहां होता है integrated. Yes, integrated goods and services tax act 2017। तो CGST act, SGST act, UTGST act, IGST act 2017, integrated goods and service tax act लाया गया और ये लगाया गया। उसके बाद में यहाँ पे फोर्थ एक है और वो फोर्थ वाला है GST compensation cess. GST compensation, compensation to state, to state bracket में सेस एक्ट 2017। अब ये क्या है भाई, ये तो बताओ सर ये क्या है? ये जो है बेटा, जीएसटी आने से कुछ स्टेट को लॉस हो सकता था। क्यों हो सकता था वो हम आगे देखेंगे। जीएसटी आने से जो स्टेट रेवेन्यू था उसमें लॉस हो सकता था, तो गवर्नमेंट ने एक एक्ट लाया, GST compensation to state cess act. यहां पे कुछ लग्जरी गुड्स पे, सारे गुड्स पे नहीं, सुनना ध्यान से, कुछ लग्जरी गुड्स पे, जैसे कार हुई, लग्जरी कार हुई, in addition to basic GST, यानी आपको जो बेसिक जीएसटी जो है वो तो लगेगा ही, in addition to basic GST इन लोगों पे ओके एक्स्ट्रा सेस लगाएँगे जिसका नाम होगा GST compensation to state cess act. और इससे जो पैसा रेवेन्यू जनरेट होगा वो उन स्टेट को बांटा जाएगा जिनको जीएसटी आने की वजह से लॉस हुआ। जैसे कार, कार लग्जरी कार 28% नॉर्मल जीएसटी है और उस पर जीएसटी सेस 20% है, और वो जो जीएसटी सेस का एक्स्ट्रा पैसा लिया गया लग्जरी आइटम्स पे, सिगार्स पे, बीड़ी पे, ओके, तो ये जो एक्स्ट्रा पैसा लिया गया, ये एक्स्ट्रा पैसा ध्यान से सुनिएगा, ये एक्स्ट्रा पैसा जो है जमा किया गया और उन स्टेट को बांटा जाएगा जिनको जीएसटी से नुकसान हुआ। ओके, तो ये जीएसटी कंपेंसेशन सेस एक्ट ये उस ऑब्जेक्ट से लाया गया।
यहाँ पे। तो ऐसे टोटल जीएसटी एक्ट इतने हैं। चलो आपको लिखना है तो लिख सकते हो जीएसटी, फटाफट बुक में लिख सकते हो जीएसटी में कितने एक्ट है, तो आप लिख सकते हो सीजीएसटी एक्ट, लिखो दो मिनट में, सीजीएसटी एक्ट 2017, दूसरा एसजीएसटी एक्ट 2017 या यूटीजीएसटी एक्ट 2017, नेक्स्ट आईजीएसटी एक्ट 2017, नेक्स्ट आप लिख सकते हो आईजीएसटी एक्ट 2017, जिसे हम कहेंगे integrated goods and services tax act. Luxury car की उन्होंने डेफिनेशन दिया है बेटा, लग्जरी कार की डेफिनेशन दिया है। जीएसटी से लग्जरी गुड्स पे लगते हैं, कार हुई, बीड़ी हुआ, सिगरेट हुआ, बीड़ी सिगरेट को गुड्स को डोमिनेट करना, ऐसे कुछ थर्टी फोर्टी आइटम्स है जिसके ऊपर जीएसटी कंपेंसेशन स्टेट सेस लगता है। जनरली आप ऐसे समझ लो लग्जरी कार मतलब चालीस पचास लाख के ऊपर की जो कार होती है, ठीक है, ठीक है। तो इससे जो पैसा आएगा वो उन स्टेट को बांटेंगे जो स्टेट जो है यहाँ पे जीएसटी आने से लॉस सफर हो रहे थे। डन। तो ये देखा हमने यहाँ पे जो इतने टाइप के जीएसटी एक्ट हमें दिए गए, इसमें से हमको जो पढ़ना है वो सीजीएसटी एक्ट पढ़ना है, और आईजीएसटी एक्ट में एक अभी नया चैप्टर ऐड हुआ है प्लेस ऑफ सप्लाई। ओके, ये हमें पढ़ना है, प्लेस ऑफ सप्लाई ये चैप्टर पढ़ना है। ओके, आईजीएसटी एक्ट का हमें एसजीएसटी यूटीजीएसटी नहीं पढ़ना है। अब एसजीएसटी यूटीजीएसटी क्यों नहीं पढ़ना है? क्योंकि सीजीएसटी एक्ट और SGST act exactly word to word same है। आपने सीजीएसटी पढ़ लिया मतलब एसजीएसटी पढ़ लिया, क्योंकि जीएसटी यूनिफाइड कोड पे लाया गया, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। यूनिफाइड कोड पे लाया गया और यहाँ पे इसलिए एसजीएसटी एक्ट नहीं पढ़ना है और GST compensation to state act हमें पढ़ना नहीं है। हमको दो ही एक्ट मेजरली पढ़ने हैं, सीजीएसटी एक्ट और आईजीएसटी एक्ट की प्लेस ऑफ सप्लाई वाली प्रोविजन हमें पढ़ना है। ठीक है, डन। तो चलिए दोस्तों, ये तो हमने देखा यहां तक है। ओके, आ, हमारा इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी और जीएसटी में कितने एक्ट हमें पढ़ने हैं। चलो आगे का डिस्कशन थोड़ा हम ले लेते हैं। अब taxes to be subsumed in GST 2017 के पहले समझ लो सेंट्रल एंड स्टेट, सेंट्रल में अलग अलग एक्साइज ड्यूटी। अब ये पुराना लॉ है इसलिए इसकी ज्यादा डिटेल में जाना जरूरी नहीं है एग्जाम के हिसाब से। ध्यान रखना, हम एग्जाम ओरिएंटेड बैच ले रहे हैं। अगर आप रेगुलर लेते हो तो मैं बहुत हिस्ट्री बताता हूँ, पर एग्जाम के लिए वो जरूरी नहीं है। एग्जाम के लिए क्या जरूरी है मैं जो बताऊंगा स्पेसिफिक उतना अच्छे से पढ़ के जाना है और उतना मैं बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा।
से ओके जीएसटी आने के पहले सेंट्रल लेवल पे जो गुड्स पे या सर्विसेज पे टैक्स लगते थे वो यहाँ पे लिस्ट थी। Central excise, additional duties of excise, excise duty on medicinal and toilet preparation, additional duties of customs, service tax और सरचार्जेस। इतने टैक्सेस गुड्स और सर्विसेज पे लगते थे सेंट्रल के। स्टेट के अगर देखा जाए गुड्स और सर्विसेज के टैक्सेस पे तो स्टेट वैट और टैक्स, उसके बाद में सीएसटी, ये बेटा महाराष्ट्र के सीएम है ना, <laughs> महाराष्ट्र के सीएम है। Okay, state tax, purchase tax, entertainment tax, ये हाईलाइट करना। Other than those levied by local body, ये हम बाद में देखेंगे। एंटरटेनमेंट टैक्स, उसके बाद में luxury tax, entry tax, taxes on lottery betting gambling and surcharge. इतने स्टेट वाले टैक्स लगाते थे अलग अलग गुड्स और सर्विसेज पे। भाई जीएसटी आने के पहले ओके इतने टैक्सेस अलग अलग टाइप के गुड्स और सर्विस पे और इतने टैक्सेस अलग अलग टाइप के सर, ओके स्टेट वाले लगा रहे हैं, तो दोनों मिले तो यहाँ पे क्या हुआ, एक कमेटी बनाई गई जिसमें सारे स्टेट्स के फाइनेंस मिनिस्टर और स्टेट सेंट्रल के फाइनेंस मिनिस्टर, जिसका नाम बाद में हुआ जीएसटी काउंसिल, जिसका नाम बाद में हुआ जीएसटी काउंसिल, सबको बुलाया गया और कहा गया कि ये कितने सारे अलग अलग टैक्सेस लगा रहे हैं हम, क्यों ना सबको मर्ज कर दिया जाए और एक ही टैक्स लगाया जाए, वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट। ये क्या इंडस्ट्री परेशान हो रही है यार, हम एक्साइज भी लगाते हैं, सेल्स टैक्स भी लगाते हैं, परचेस टैक्स भी लगाते हैं, एंटरटेनमेंट टैक्स भी लगाते हैं, ये कितने टैक्सेस है। और बेचारा इंडस्ट्री वाला ये भी देता है, वो भी देता है, इसकी ड्यू डेट, उसकी ड्यू डेट, ओके टैक्स पे करने के लिए, उसके बाद में जहां तक देखा जाए इसके रिकॉर्ड्स उसके रिकॉर्ड्स, परेशान है वो, परेशान है। क्यों ना हम यहाँ पे वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट। एक सिमिलर एग्जांपल आपको समझने के लिए, अगर आप idt का मेरा क्लास ले रहे हो, डीटी का किसी और का ले रहे हो, ओके डीटी का समझ लो भंवर सर का ले रहे हो आप, ऑडिट का किसी और का ले रहे हो, लॉ का किसका अलग हो, सबके इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर अलग अलग है। आपके लैपटॉप में इसका इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो, उसका इंस्टॉल करो, उसका इंस्टॉल करो, उसका इंस्टॉल करो। भाई साहब कितने इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करें, क्यों ना एक ही इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर हो, सारे फैकल्टी एक ही इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर यूज करे, one nation one faculty one software. Okay ऐसा क्यों ना हो जाए। तो यहाँ पे आपको सबकी झंझट नहीं होगी। ओके कोई क्यों ना ऐसा कोई एक सॉफ्टवेयर बना लेता है जिसमें जो है इंक्रिप्शन एक ही सॉफ्टवेयर में सबके लेक्चर चले। तो यहाँ पे एंट्री टैक्स मतलब पहले ऑक्ट्राय होता था, ऑक्ट्राय को एंट्री टैक्स कहते थे, कभी ऑक्ट्राय का नाम सुना होगा तो। तो अब यहाँ पे ओके वैसे ही यार हम बिजनेस कर रहे हैं ना, बिजनेस में ये क्या अलग अलग टैक्सेस लगा रहे हो, सब सब मर्ज करो यार और एक ही लगाओ ना, सब मर्ज करके एक ही लगाओ। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया, ओके चलिए, तो अब ये सारे टैक्सेस को सबस्यूम कर लेते हैं, निचोड़ लेते हैं, ओके सबको खत्म कर देते हैं और एक ही टैक्स लगाएंगे। और पिक्चर में आया वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट, जिसका नाम हुआ GST, goods and services tax, जिसका नाम हुआ जीएसटी, उसका नाम हुआ जीएसटी। तो सेंट्रल और टैक्स ने, स्टेट ने सारे टैक्सेस मर्ज कर दिए, पर अब अब जीएसटी लगाना है, समझ लो जीएसटी लगाना है तो यहां पे कैसे लगाएंगे? तो डिसाइड हुआ कि देखो देखो भाई, जब सेलर बायर को सेल करेगा तो ट्रांजैक्शन हुआ वैल्यू एक लाख रुपए का, तो जीएसटी हम ड्यूअल मॉडल में लगाएंगे, यानी ये ट्रांजैक्शन पे, ये जो ट्रांजैक्शन हुआ इस पे सेंट्रल भी लेगा और स्टेट भी लेगा, दोनों अपना अपना टैक्स लेंगे, क्योंकि दोनों ने अप अपने टैक्सेस को मर्ज कर दिया और दोनों ने अप अपने टैक्सेस को मर्ज कर दिया जीएसटी में, तो दोनों अप अपना टैक्स लेंगे। तो भाई अब दोनों अप अपना टैक्स ट्रांजैक्शन हुआ, ट्रांजैक्शन हुआ, ओके, दोनों गवर्नमेंट आ गई, सेंट्रल और स्टेट, और सेलर को पूछा भाई तूने गुड्स बेचा? सेलर ने कहा हाँ भाई गुड्स बेचा मैंने। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने कहा अच्छा तूने बेचा, तुझको मिला मुझको भी चाहिए, भाई तूने गुड्स बेचा कमाया हमको भी चाहिए, तेरे कमाई पे हमको भी चाहिए। सेंट्रल वाला आया, स्टेट वाला आया, तो अब जो है यहाँ पे अलग अलग टैक्स नहीं लगेंगे, ओके, एक ट्रांजैक्शन पे लगा सेंट्रल वाला अपना टैक्स लेगा सीजीएसटी और एसजीएसटी स्टेट वाला लेगा, ओके, एसजीएसटी स्टेट वाला लेगा, और जो भी जीएसटी का रेट होगा, समझ लो जीएसटी का रेट यहाँ पे 18% है तो 50-50% लिया जाएगा, मतलब 9% सीजीएसटी लिया जाएगा, 9% एसजीएसटी लिया जाएगा। मतलब मतलब देख भाई, ओके, हम बिजनेसमैन से टैक्स लेंगे, सेंट्रल टू 50 ले, स्टेट टू 50 ले, ओके। तो यहाँ पे ड्यूअल मॉडल में जीएसटी आया, और ड्यूअल मॉडल में जब आपका सप्लाई इंट्रा स्टेट हो तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, और आपका सप्लाई इंटर स्टेट हो तो क्या लगेगा, ओके, यहाँ पे इंटर स्टेट हो तो 100% और वहां पे लगेगा, लिख दो आईजीएसटी लगेगा, आईजीएसटी लगेगा। अब देखो ये इंट्रा स्टेट और ओके तुझे मिला तो हमको भी चाहिए। अब ये इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट क्या होता है, ये पॉइंट को समझ लेते हैं। इंट्रा स्टेट, अरे ये डिस्कशन में मजा आ रहा है ना। अब देखो यहाँ टाइम पास करने के लिए तो हमारे पास टाइम नहीं है, क्योंकि specific exam oriented design batch है, तो आपको मेरे साथ सीरियस रहना ही पड़ेगा। कोई ये रेगुलर बैच नहीं थोड़ी है कि हम हंस हंस के टाइम पास कर रहे हैं। दूसरा, ओके, मुझे स्पीड भी मेंटेन करनी पड़ेगी, ठीक है, और सारा सिलेबस कवर करके हमें राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी है, यस और नो। तो मुझे बताओ दोस्तों, मजा आ रहा है? मजा आ रहा है तो M Z M Z type करो, M Z M Z type करो, ठीक है, और लाइक भी करो। तो एक कॉन्सेप्ट है इंट्रा स्टेट और दूसरा कॉन्सेप्ट है इंटर स्टेट। दूसरा कॉन्सेप्ट है inter state. M Z M Z type करो। तो इंट्रा यानी क्या? इंट्रा यानी एक समझ लो ये स्टेट है महाराष्ट्र, ये स्टेट है महाराष्ट्र, लिखने की जरूरत नहीं है, आपको समझ जाएगा। वो चीज लिखो जो एग्जाम के हिसाब से जरूरी है। ओके, जहां मैं बोलूंगा वो लिखो। हाँ, किसी को लिखना हो तो मैं बता दूंगा क्या लिखना है। पहले कॉन्सेप्ट को समझ लो, पहले कॉन्सेप्ट को समझ लो। इंट्रा यानी समझ लो पुणे में, पुणे में यहाँ पे एक शॉप है, ये सामने लक्ष्मी रोड पे एक शॉप है, और वो कस्टमर को यहीं के यहीं बेच रहा है। <coughs> वो कस्टमर को यहीं के यहीं बेच रहा है। उसके शॉप में वो कस्टमर को यहाँ पे स्टेशनरी शॉप है, किराना शॉप है, कस्टमर उसके शॉप में आया, वो बेच रहा है। जब तुम्हारे ट्रांजैक्शन सेम स्टेट में होते हैं, इसको कहा जाता है इंट्रा, इसको कहा जाता है इंट्रा। जब आपके ट्रांजैक्शन सेम स्टेट में होते हैं तो इंट्रा स्टेट के अंदर हुए, इंट्रा कहा जाता है। तो जब वो बेचेगा वही कस्टमर को शॉप के काउंटर पे, तो वो बिल में लगाएगा सीजीएसटी और एसजीएसटी। आई रिपीट, शॉप के काउंटर पे जब बेचेगा तो बिल में लगाएगा सीजीएसटी और एसजीएसटी, ये दो टैक्स लगाएगा। इसे हम कहते हैं इंट्रा स्टेट। अब ये शॉप वाला पुणे से, पुणे से नागपुर बे, बेच रहा है, नागपुर पर सेम स्टेट में, और नागपुर के कस्टमर को बेच रहा है। तो अगर ये नागपुर के कस्टमर को बेच रहा है, सिटी बदल गई तो भी इनसाइड द स्टेट बेचा, तो जब इनसाइड द स्टेट बेचा तो ये भी इंट्रा ही हुआ। और यहां पे लगेगा सीजीएसटी, दो टैक्स लगेंगे, सीजी ट्रांजैक्शन पे दो टैक्स लगेंगे, 50% सीजीएसटी लगेगा, 50% एसजीएसटी लगेगा। यहां पे भी 50% सीजीएसटी और 50% एसजीएसटी। तो what do you mean by intra state? चलो, what do you mean by intra state? Intra state मतलब when when your sale supply within the state, ओके, मतलब इनसाइड द स्टेट उसे कहा जाता है इंट्रा स्टेट। और इंटरस्टेट यानी क्या? इंटरस्टेट मतलब इस बंदे ने अदर स्टेट को माल बेचा, मतलब गुजरात है, और इस बंदे ने माल, अब ये बड़ा होते गया, पहले अपने काउंटर पे बेचता था, फिर अदर, अदर सिटी में बेचते गया, अब स्टेट, अदर स्टेट के लोगों को बेच रहा है। जब ये अदर स्टेट के लोगों को बेचता है तो ये ट्रांजेक्शन कहा जाता है इंट्रा। इंट्रा स्टेट मतलब फ्रॉम वन स्टेट टू क्या, another state. Okay, from one state to another state, तो उसको कहा जाता है इंट्रा। और इंट्रा अगर होगा तो यहाँ दो टैक्स नहीं लगते हैं, इंट्रा होगा तो यहाँ पे एक ही टैक्स लगता है आईजीएसटी फुल रेट से। मतलब क्या? मतलब अगर आपका रेट समझ लो यहाँ पे 28% है, जीएसटी का रेट 28% है, अगर इंट्रा होता है तो 14%, 14% लगेगा, आधा आधा लगेगा, 14% 14% लगेगा, आधा आधा। और अगर इंटरस्टेट होता है तो एक ही टैक्स लगता है और वो लगता है 28% से। आई रिपीट, इंटरस्टेट होगा तो एक ही टैक्स लगता है और वो लगता है 28% से। आई होप आपको समझा होगा। ये होता है इंटरस्टेट सप्लाई। हाँ, आगे मैं आपको बताऊंगा, अभी नहीं, आगे बताऊंगा कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शन भी इंटरस्टेट सप्लाई माने जाते हैं, थोड़ा हम आगे डिस्कस करेंगे। तो बेटा जीएसटी जो आया ड्यूअल मॉडल में आया, यहाँ लिख, यहाँ पे अगर नोट्स होगी तो लिख देना ड्यूअल मॉडल, ड्यूअल मॉडल में आया। ओके, हाँ, आपके रजिस्टर में लिखना होगा तो लिखो, चलो रजिस्टर में लिखना होगा तो हाँ लिखो, type of, types of sale, types of sale. पहला लिखो इंट्रास्टेट। इंट्रास्टेट कब बोलते हैं? लिखो व्हेन, लिखो यहां पे when sale is within the state और inside the state, sale is within the state और inside the state, within the state और inside the state called as intra state. और इंटरस्टेट कब बोलते हैं? इंटरस्टेट कब बोलते हैं बेटा? देखो, when sale from one state to another state, when sale from one state to another state, another state, तो उसको कहते हैं इंटरस्टेट। ठीक है, इंट्रा होगा तो आपके ऊपर सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, इंट्रा होगा तो आपके ऊपर सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा 50-50%, और इंटरस्टेट होगा तो आपके ऊपर लगेगा आईजीएसटी। ओके, तो अब एग्जाम के हिसाब से सर इसमें क्या याद रखना है? एग्जाम के हिसाब से आपको इसमें याद रखना है, क्वेश्चन आ सकता है, चांसेस कम है।
Which taxes are subsume in GST, ये लिस्ट लर्न करके जाना है, ये लिस्ट लर्न करके जाना है, ठीक है। कौन से टैक्सेस आप जीएसटी में सबस्यूम हुए हैं, ओके, तो सेंट्रल के इतने taxes, central excise duty, additional duty of excise, excise duty on medicinal toilet preparation, additional duties of custom, service tax, surcharge on cess. और स्टेट के कितने टैक्सेस सबस्यूम है जीएसटी में, तो स्टेट वैट या sales tax, CST, central sales tax, purchase tax, entertainment tax, luxury tax, entry tax जिसको कहते हैं octroi, taxes on lottery, betting, gambling and surcharge. ये लिस्ट थोड़ा पढ़ के जाना अगर क्वेश्चन आते हैं तो। नाउ अब कौन से ऐसे टैक्सेस है जो आज भी लगते हैं और जीएसटी के साथ मर्ज नहीं हुए, यानी इन एडिशन टू जीएसटी ये टैक्सेस लगते हैं, ठीक है, जिसके बारे में हम धीरे धीरे आगे बात करेंगे। Property tax and stamp duty, क्योंकि प्रॉपर्टी टैक्स ये इमूवेबल प्रॉपर्टी पे लगता है और जीएसटी गुड्स पे है, मूवेबल पे है, इसलिए आज भी प्रॉपर्टी वगैरह सेल होती है जो गुड्स नहीं है तो उसके ऊपर प्रॉपर्टी टैक्स लगता ही है और स्टैम्प ड्यूटी लगती है। उसके बाद में इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, हाँ इलेक्ट्रिसिटी होगी तो उस पर जीएसटी एग्जम्प्ट है, इसलिए उसका जो ओरिजिनल टैक्स है इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी वो आज भी लगता है। एक्साइज ड्यूटी ऑन अल्कोहल, आगे हम बात करेंगे एक्साइज ड्यूटी ऑन अल्कोहल। उसके बाद में बेसिक कस्टम ड्यूटी और एक्साइज ड्यूटी ऑन पेट्रोल और डीजल। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में एक बार पूछा गया था और हमारे क्वेश्चनर में है, कौन कौन से टैक्सेस आज भी लगते हैं जीएसटी आने के बाद, तो जो जीएसटी में मर्ज नहीं हुए, ओके, एक आत्मा जीएसटी के साथ नहीं हुई, वो आज भी अलग लगते हैं। तो ये property tax on stamp duty generally real estate sector में लगता है, इमूवेबल प्रॉपर्टी में लगता है। दूसरा electricity duty, I repeat electricity duty. तीसरा एक्साइज ड्यूटी ऑन अल्कोहल आज भी लगता है, इसकी तो आगे हिस्ट्री देखेंगे। बेसिक कस्टम ड्यूटी, जब आप इंपोर्ट करते हो तो इंपोर्ट पे आपको बेसिक कस्टम ड्यूटी लगेगी। और उसके बाद में excise duty on petrol and diesel वो आज भी लगता है। तो एक पेट्रोल और डीजल और अल्कोहल के बारे में आगे और हम बात करेंगे। तो ये पांच टैक्सेस आज भी जीएसटी में सबस्यूम नहीं हुए हैं, ये अलग से लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, ओके, यहाँ पे हमने थोड़ा एक डिस्कशन किया कि कौन से टैक्सेस सबस्यूम हुए हैं और कौन से टैक्सेस सबस्यूम नहीं हुए। तो दोस्तों अब एक छोटा क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकता है, और वो क्या, explain the dual model of GST, और मेरे क्वेश्चन में भी कवर्ड है ड्यूअल मॉडल ऑफ जीएसटी। चलिए तो अब ये क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते हम लिख के देखेंगे, लिख के देखेंगे। तो आपकी जो नोटबुक है, इस नोटबुक आप तो दो टाइप की नोटबुक बना सकते हो, एक क्वेश्चन प्रैक्टिस की नोटबुक और दूसरा चार्ट प्रैक्टिस की नोटबुक। सुनना, क्वेश्चन और चार्ट की दो बनाओ तो ज्यादा बेटर रहेगा, सो that आपको क्लियर रहेगा कहाँ चार्ट बनाने हैं और कहाँ क्वेश्चंस बना क्वेश्चंस लिखने हैं। एक में भी चलेगा पर बहुत ज्यादा खिचड़ी हो जाएगी। तो आज तो चार्ट्स को ज्यादा नहीं थे, कल से चार्ट चालू हो जाएगी हमारे। तो चार्ट्स बनाने के लिए अलग नोटबुक बना लो, ओके, और क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए आप अलग नोटबुक बना लो, ठीक है। दो नोटबुक आपको साथ में रखना है।
नाउ चलो लिखो, टाइटल दो ड्यूअल मॉडल ऑफ जीएसटी। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, इसलिए इसको लिख के देखते हैं और सिम, सिंपल वर्ड में लिख के देखते हैं क्या पॉइंट्स आपको लिखने हैं। Are you ready? Yes और नो? अगर रेडी होगा तो आर टाइप करो और चलो लिखो। तो ओके, क्वेश्चन है explain the dual model of GST. तो लिखो पहला point, dual model of GST, और पॉइंट लिखते लिखते एक्सप्लेन कर देता हूं। रफ में क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं, मैं आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस सिखाऊंगा, इसलिए क्वेश्चन बुक का एक नोटबुक अलग रखना और एक जो है, हाँ क्वेश्चन बुक का अलग रखना, एक जो है अपना चार्ट के लिए अलग रखना और एक रफ डायरी रखना साथ में। सर तीन तीन रफ डायरी इसलिए क्योंकि थोड़ा बहुत कभी कभी रफ में प्रैक्टिस करेंगे इसलिए, पर दो नोटबुक अपने साथ रखना। चलो लिखो ड्यूअल मॉडल ऑफ जीएसटी। मुझे ये बताओ कि जैसे कुछ कंट्री ने सिंगल मॉडल ऑफ जीएसटी लिया, इंडिया ने सिंगल लिया कि जीएसटी को डिवाइड किया? जीएसटी को डिवाइड किया। तो लिखो पहला point, India has adopted dual model of GST. India has adopted dual GST model, dual GST model. लिखते वक्त पूरा ध्यान, ऐसा समझो कि आप एग्जाम में लिख रहे हो और एग्जाम सामने है, इतना फोकस चाहिए आपका। ओके, जो मैं बोल रहा हूं वो तब के तब लर्न हो जाना चाहिए। India has adopted dual GST model because of federal structure, because of federal structure. थोड़ा देखना मैं कैसे शॉर्ट करता हूं चीजों को और शॉर्ट समरी में लिखता हूं, जिससे आपको मैं प्रेजेंटेशन सिखाऊंगा और ये प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच का मेन ऑब्जेक्ट यही है कि how to write, how to present, how to score marks. Okay, तो हमारा मैक्सिमम प्रैक्टिस होगा writing, writing, writing and fighting with the exam. ठीक है, ठीक है। तो बिकॉज ऑफ फेडरल स्ट्रक्चर मतलब क्या, इंडिया में गवर्नमेंट स्ट्रक्चर सिंगल गवर्नमेंट नहीं है, तानाशाही नहीं है, कोई एक बंदा हिटलर जैसा चला रहा है। इंडिया में फेडरल स्ट्रक्चर है, सेंट्रल अलग है, स्टेट अलग है, ओके, स्टेट में भी कॉर्पोरेशन अलग है, इसलिए हमने ड्यूअल जीएसटी मॉडल यूज किया। Second point, second point meaning क्या है, मीनिंग क्या है, कभी कभी आप टाइटल भी दे सकते हो, meaning of dual model. Dual model मतलब सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर जीएसटी लगा रहे हैं, दोनों मिलकर जीएसटी लगा रहे हैं। ओके, सेंटर सी जीएसटी लगा रहा है, स्टेट एस जीएसटी लगा रहा है, और अगर आपका यू, यूनियन टेरिटरी होगा तो यूटी जीएसटी लगा रहा है। तो लिखो यहाँ पे ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखो second point, centre and state simultaneously, ये साइमल्टेनियसली अंडरलाइन करना। साइमल्टेनियसली याद नहीं आया तो कंबाइनली लिखो, कंबाइनली याद नहीं आया तो जॉइंटली लिखो, कुछ तो लिखो। तो सेंटर एंड स्टेट साइमल्टेनियसली या जॉइंटली भी लिख सकते हो। Simultaneously levy GST levy GST, simple word में लिखा रहा हूं मैं आपको, ये सिखाऊंगा कि ये कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स को सिंपल कैसे कर सकते हैं। Levy GST on goods और सर्विसेज, ऑन सप्लाई, सॉरी ऐसा लिखना, ऑन सप्लाई ऑफ गुड्स और services, on supply of goods और services in case of intrastate supply, in case of intrastate supply, जब विद इन द स्टेट होता है, इसको सिंपल वर्ड में कर दिया मैंने इंट्रास्टेट सप्लाई। तो अगर आपका इंट्रास्टेट सप्लाई होगा तो साइमल्टेनियसली दोनों गवर्नमेंट टैक्स लगाती है 50-50% सीजीएसटी और एसजीएसटी। इसको कहा जाता है ड्यूअल मॉडल, इसको कहा जाता है ड्यूअल मॉडल। नाउ एक पॉइंट और लिखो, in case of interstate supply, in case of interstate supply, interstate supply, IGST is payable, interstate, huh? IGST is payable, IGST is payable, which is the sum of, which is the sum of CGST and SGST, which is the sum of CGST and SGST. मतलब अगर इंटरस्टेट होगा तो आईजीएसटी होगा, एक ही टैक्स लगेगा IGST, integrated goods and service tax, जो सीजीएसटी और एसजीएसटी की टोटल होगी, इंटीग्रेटेड ऑफ सीजीएसटी और एसजीएसटी होगा। मतलब अगर रेट आपका सीजीएसटी का 9% होगा, एसजीएसटी का 9% होगा, तो आईजीएसटी कितना होगा बेटा? 18% आपका लिया जाएगा। ओके, 18% लिया जाएगा। एक पॉइंट मैंने यहाँ पे और लिया है और वो ये लिया है कि इंपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विस होगा तो इंटरस्टेट बोला जाएगा। ओके, अभी लिख लो, आगे एक्सप्लेन करूंगा, अभी लिख लो। <clears throat> इंपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज, इंपोर्ट ऑफ गुड्स और services also treated as interstate, import of goods or services also treated as interstate, and IGST is payable, and IGST is payable, also treated as interstate, और उसके ऊपर क्या, IGST is payable.
IGST is payable. तो चलिए, अगर आपको शॉर्ट नोट आई ड्यूअल मॉडल ऑफ जीएसटी, तो चलो मेरे साथ लर्न करो। शॉर्ट नोट आई तो क्या हमने लिख के भी देखेंगे कि India has adopted dual model of GST because of federal structure. Center and state jointly, combinedly, simultaneously levy GST on intrastate supply as a CGST or SGST. In case of interstate IGST लगेगा, in case of interstate IGST लगेगा। ओके, और यहाँ पे IGST is the total of CGST और SGST, ये भी एक पॉइंट लिखो। ओके, और अगर ये क्वेश्चन आया तो 3 आउट ऑफ 3 मार्क्स ले लो। चलो मजा आया, मजा आया तो एमजेड एमजेड टाइप करो। बस ऐसा ही हम लिख लिख कर प्रैक्टिस करने वाले हैं, लिख लिख कर प्रैक्टिस करने वाले हैं, प्लस मैं होमवर्क भी देने वाला हूँ। और पूरा जीएसटी इस बार 40 पार और टैक्सेशन में 80 पार हमारा रहेगा। भाई समझा कि नहीं समझा? यस और नो? देखो अब आगे देखते हैं। चलिए, तो अब यहाँ पे जीएसटी आने के बाद, ये जीएसटी आने के बाद आज ट्रांजैक्शन कैसे रहेंगे? अगर मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को बेचता है, डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर को बेचता है, होलसेलर ओके रिटेलर को बेचता है, रिटेलर अल्टीमेट कंज्यूमर, और अज्यूम करना ये सारे इंट्रा स्टेट है। जीएसटी रेट 18% और ट्रांजैक्शन इंट्रा है, ट्रांजैक्शन इंट्रा है। तो ये, ये वन नेशन वन टैक्स क्यों कहते हैं? आज मैन्युफैक्चर होगा और वो इंट्रा करता है तो वो भी सीजीएसटी एसजीएसटी लगाएगा। आज डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर को बेचता है तो वो भी सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाएगा। होलसेलर रिटेलर को भी बेचता है तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाएगा, और रिटेलर अल्टीमेट कंज्यूमर को बेचता है तो वो भी सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाएगा। ओके, अगर सारे ट्रांजैक्शन इंट्रा स्टेट है, आई रिपीट, ओके आई रिपीट, तो यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए तो अब आप मैन्युफैक्चरर हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, होलसेलर हो, रिटेलर हो, ओके, एक ही टैक्स लगेगा जीएसटी, जो ड्यूअल मॉडल में लगेगा, और वन नेशन वन टैक्स, और सारा मार्केट एक ही माना जाएगा। अब आपका मार्केट अलग-अलग नहीं माना जाएगा, एक ही मार्केट माना जाएगा। और सारे ट्रांजैक्शंस जितने भी आपके गुड्स के हो, सर्विसेज के हो, जितने भी आपके ट्रांजैक्शन हो, इस पे जीएसटी लगेंगे। इंट्रा स्टेट होगा तो सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा, और इंटर स्टेट होगा तो आईजीएसटी लगेगा। तो समझा क्या नहीं समझा भाई? ओके, आई होप आपको ये समझ में आया होगा यहाँ पे। तो चलिए, तो चलिए दोस्तों, जहाँ तक है हमने आज के सेशन में ये बेसिक डिस्कशन लिया। ऑनेस्टली पूछता हूँ, फिर आपके जो भी डाउट्स और क्वेश्चंस हो गए लेता हूँ। ऑनेस्टली पूछता हूँ, स्पीड ओके थी? स्पीड ओके थी पहला। दूसरा, कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया?
तीसरा यहाँ पे ओके, ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच ये हमारा पूरा रेगुलर जैसा ही रहेगा, बस इतना ही है कि एग्जाम ओरिएंटेड के हिसाब से पढ़ाया जाएगा, राइटिंग प्रैक्टिस होगी। अगर आपको ये तीनों पॉइंट समझ में आए होंगे, वन टू थ्री टाइप करो, ओके वन टू थ्री टाइप करो, यस और नो। और एंड तक ऐसी ही स्पीड रहेगी, एंड तक ऐसी ही स्पीड रहेगी। और आज का सेशन आपको पसंद आया होगा तो फटाफट लाइक कीजिएगा, फटाफट लाइक कीजिएगा आज का सेशन पसंद आया होगा तो। ओके, अब मैं आपको फिर से बता दूं, कल का सेशन भी ओके, क्योंकि नोट्स अभी तक आपको नहीं मिले इसलिए कल का सेशन भी यूट्यूब पे रहेगा। आपको नोट्स आपके लॉगिन में दे दिया है और वी स्मार्ट लॉगिन कैसे क्रिएट करना है मैंने स्टार्ट में बता दिया है। प्लस मैं Telegram ग्रुप पे भी नोट शेयर कर दूंगा। कल का सेशन ऐप में भी रहेगा, सुनिएगा, कल का सेशन ऐप में भी रहेगा और कल का सेशन जो है यहाँ पे यूट्यूब पे भी रहेगा। जो स्टूडेंट ऐप में लाइव दे सकते हैं वो ऐप ट्राई करना, जिसमें कोई टेक्निकल इश्यू होगा तो वो यूट्यूब पे देखो। अगर किसी स्टूडेंट को ऐप में टेक्निकल इशू जा रहा होगा तो मैं आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म दूंगा, वो गूगल फॉर्म आपको फिल करना है और वो गूगल फॉर्म फिल करने के बाद मेरी टीम आपसे कोऑर्डिनेट करेगी और आपका जो भी इशू होगा वो सॉर्ट आउट करेगी, जो भी इशू होगा वो सॉर्ट आउट करेगी। परसों का लेक्चर हमारा तीन घंटे का रहेगा और तीन घंटे का लेक्चर हमारे कंटिन्यूस रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आज का लेक्चर जो है ये okay lecture zero one part A रहेगा, कल का जीरो वन पार्ट बी रहेगा। ओके, ये लेक्चर जीरो वन पार्ट ए और कल का बी रहेगा। परसों का लेक्चर लेक्चर जीरो टू रहेगा, ठीक है। तो आपके इसमें अभी यूट्यूब का ये जो लेक्चर है और इसके पहले एक मैंने इंट्रोडक्टरी लेक्चर सबके लिए दिया था, ये लेक्चर जो है आपके ऐप में डाउनलोड के लिए कल मॉर्निंग में ग्यारह बजे तक अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। कल का टाइमिंग हमारा, कल का टाइमिंग हमारा आज थोड़ा मैं, मैं यहाँ पे मैंने मेरी टीम से गलती होगी, मैंने सिक्स थर्टी बोला था और मेरे टीम ने छः बजे का लिंक बनाया था, ये थोड़ी मैं ओके मिस कम्युनिकेशन हो गया था। तो कल का टाइमिंग हमारा सिक्स थर्टी रहेगा। ओके, कल का टाइमिंग हमारा सिक्स थर्टी रहेगा, मैं आपको ये कह रहा हूँ। डन। परसों भी इवनिंग में होगा और फिर क्लास मॉर्निंग में शिफ्ट हो जाएगा। परसों भी इवनिंग में होगा और फिर क्लास मॉर्निंग में शिफ्ट हो जाएगा। डन। चलिए।
अब आपके यहाँ मेरा सेशन खत्म होता है, आपके कोई क्वेश्चन हो गए तो बताओ। ये फाइनल का बैच नवंबर के लिए बेटा, ये इस नवंबर में आएगा। अकाउंट का क्लास कहाँ से होगा? अब देखो यार, जिसका मेरे साथ लाइव में एडजस्ट होता है वो लाइव लाइव तो एडिशनल फैसिलिटी है, ये तो मैंने अनाउंस ही रिकॉर्डेड किया था आपके लिए, आपको मेरे साथ कनेक्ट होने के लिए मैं लाइव दे रहा हूँ। अब जिसका लाइव में एडजस्ट नहीं होता है तो फिर वो रिकॉर्डेड बैकअप देखो। आपने पिकअप फ्रॉम वी स्मार्ट लिया होगा तो कल इवनिंग में आप पिकअप करना वी स्मार्ट से, कल इवनिंग में वी स्मार्ट से पिकअप करना, कल दोपहर तक बुक्स आ जाएगी। टोटल पेजेस आपको सच कहूँ क्या, ये बुक के टोटल पेजेस यहाँ पे 300 पेजेस का कॉम्पैक्ट बना है, पर ये बुक तो अभी रेफरेंस के लिए, सच कहूँ तो मैं जो है आपसे प्रैक्टिस करवाऊंगा क्वेश्चंस, क्वेश्चंस और चार्ट्स, ये तो मैं अभी रेफरेंस के लिए ले रहा हूँ, पर आपसे मैं पढ़ाई करवाऊंगा क्वेश्चंस और चार्ट, और क्वेश्चन अराउंड ये भी ओके 270 पेज के क्वेश्चनर्स है और चार्ट बुक, चार्ट से रिवीजन, बस इतना ही आपको एग्जाम से मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करवाऊंगा। रिकॉर्डेड लेक्चर तो मैं आपको पहले ही दे दूंगा, रिकॉर्डेड लेक्चर आपके ऐप में एक सेपरेट फोल्डर ही बनेगा रिकॉर्डेड लेक्चर, और recorded lecture place of supply वगैरह वो सब रेडी है, वो पहले ही दे दूंगा, तो आप कभी भी देख सकते हैं। हमारा डेली बेसिस पे लाइव स्ट्रीमिंग चलते रहेगा और रिकॉर्डेड सेशन में आपके ऐप में एक सेपरेट फोल्डर बना के उसमें डाल दूंगा। तीन चैप्टर तो पहले डाल दूंगा आईजीएसटी पर, कब देखना मैं बताऊंगा तब देखना। IGST, accounts and records, TDS and TCS, payment of tax and TDS TCS, ये आपको कब देखना मैं बता दूंगा। Telegram में कैसे ज्वाइन करें, आप <clears throat> vsmartacademy.com पे अपना लॉगिन क्रिएट करोगे और वो जो आप लॉगिन क्रिएट करोगे vsmartacademy.com पे, उसमें लॉगिन में जाने के बाद आपको स्टडी ग्रुप लिंक दिखेगी, उस स्टडी ग्रुप में जाके आपको यहाँ पे जो है Telegram लिंक ज्वाइन करना है। आ जाएगा, लाइव का ऑप्शन आ जाएगा बेटा ऐप पे। आज का होमवर्क बस difference between direct and indirect taxes लिखना है। Difference between direct and indirect taxes लिखना है। idt का आरआर तो बेटा जो शॉर्ट रिवीजन है वो idt का ट्वेंटी फिफ्थ फेब के बाद आएगा।
नहीं, दो जो नए चैप्टर्स ऐड हुए उसके लिए प्रीवियस का सप्लाई वगैरह का नॉलेज होना जरूरी है, बाकी तो ऐसा कुछ नहीं। चलिए तो बेटा यहाँ रुकते हैं, बाकी सारी डिटेल्स आपको कल दी जाएगी, यहाँ आज रुकते हैं, ठीक है। कल हमारा बैच सिक्स थर्टी को होगा, कल हमारा बैच सिक्स थर्टी को होगा।